टॉस ओके। नीरव इलेवन ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया है।
पूरे दिन प्लेऑफ के सभी मुकाबले, पहला क्वालिफायर वन जो होगा नीरव इलेवन और चॉकलेट वॉरियर्स के बीच में। सेवन स्टार कप 2022 का दूसरा सीजन और आज का ये तीसरा दिन, सब मेगा संडे ब्लॉकबस्टर संडे आज का तेरह फरवरी, दूसरा तीसरा दिन इस टूर्नामेंट का।
जिसका जो पहला मुकाबला क्वालिफायर वन नीरव इलेवन और चॉकलेट वॉरियर्स के बीच में टॉस हो चुका है पहले मैच के लिए। आज के दिन का जो पहला मैच जिसमें टॉस जीता है नीरव इलेवन और उन्होंने ये फैसला किया है कि वो पहले फील्डिंग पसंद करेंगे। Nirav eleven have won the toss and they have elected to field first. They are invited to Chocolate Warriors for the bat first. मतलब कि नीरव इलेवन जो है वो टारगेट का पीछा करना चाहेगी। और कल पूरे दिन भी यही सिलसिला जारी रहा था कि जो भी टीमें टॉस जीती है उन्होंने पहले फील्डिंग का ही चयन किया है। और अमूमन जहां भी हम देखते हैं मॉडर्न Tennis Cricket का ये एक टैक्टिक, ये फंडा बन चुका है कि अमूमन जो टीमें टॉस जीतती है वो पहले टारगेट जो है वो पीछा करना चाहती है उसका, मतलब फील्डिंग पहले पसंद करती है। इस पूरे टूर्नामेंट के जो स्पॉन्सर है seven star cup, seven star group presented, उनके द्वारा आयोजित ये तीन दिनों का क्रिकेट का ये महामुकाबला पूंजन क्रिकेट ग्राउंड कोथमड़ी, बहुत ही पुराना ऐतिहासिक ये ग्राउंड कोथमड़ी का तीसरा दिन इस टूर्नामेंट का, जिनके स्पॉन्सर के बारे में हम आपसे बात करेंगे, रूबरू करवाएंगे। इस पूरे टूर्नामेंट के जो स्पॉन्सर रहेंगे जोसेफ लुइस, जेनिथ कंसल्टिंग के जो ऑनर है, टी शर्ट के वो स्पॉन्सर है जोसेफ लुइस। उसके अलावा अमित ठुमर जो चॉकलेट होम्स के ऑनर है, ट्रॉफी ये जो यहाँ पे हमें नजर आ रही है सभी चैंपियंस की, रनर्स अप की, man of the series, man of the match की, play best batsman, best fielder, best bowler, वो सभी ट्रॉफी के जो स्पॉन्सर है अमित ठुम्मर चॉकलेट होम्स के ऑनर। उनके अलावा नीरव पटेल, नीरव स्पोर्ट्स के वो ऑनर, फैंटेसी प्रेडिक्शन और क्रिकेट एनालिसिस, बहुत बहुत धन्यवाद। उसके अलावा राहे राकेश राठौड़, आर के कंस्ट्रक्शन, जो इस पूरे टूर्नामेंट में जो नेविया हेवी बॉल से ये पूरा टूर्नामेंट खेला जा रहा है, उनके वो स्पॉन्सर है। और Dhaval Patel, GTPL broadband, new internet connection, जो यूट्यूब के ऊपर हम लाइव देख रहे हैं इस पूरे टूर्नामेंट को, जो इंटरनेट की सुविधा, उनके वो स्पॉन्सर इंटरनेट के मिस्टर धवल पटेल। उनके अलावा Harsh telecom, Alkadri chicken, Sandeep electronics and Vraj jewellers. So many thanks. First of all I would like to thanks from the all the committee members, all the committee would like to thanks all this uh, sponsor and uh, all the uh, committee, all other committee involved uh, in this tournament for the smooth conducting, smooth conducting of this tournament. Tournament. So thank you all the sponsor. तो पहला मुकाबला जो क्वालिफायर वन होगा नीरव इलेवन और चॉकलेट वॉरियर्स के बीच में। दोनों टीम के ट्वेल्थ मैन आ जाएंगे, ट्वेल्थ मैन आएंगे उसके बाद ही मैच शुरू होगा। तो प्लीज दोनों कप्तान से विनती करेंगे, I would like to request to both of the captain, क्या पहले अपना ट्वेल्थ मैन भेज दीजिए।
और इस पूरे टूर्नामेंट में जो ऑफिशियल्स की अगर हम बात करेंगे, जो ऑफिशियल्स इस पूरे टूर्नामेंट के, जो कमेंटेटर्स, स्कोरर, अंपायर्स और यूट्यूब की पूरी टीम, उनसे हम आपको रूबरू करवाएंगे, इंट्रोड्यूस हम आपका उन, उनका हम आपको दे देंगे। तो इस पूरे टूर्नामेंट के जो अंपायर के तौर पे अपनी भूमिका निभाई है जिन्होंने, अनस लहर, नईम रावत और फैज़ पठान, इस पूरे टूर्नामेंट के ये अंपायर्स माणिकपुर से बिलोंग करते हैं। उनके अलावा जो यूट्यूब के ऊपर इस पूरे टूर्नामेंट का लाइव प्रसारण हम देख सकते हैं, Bhavesh Patel चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उनसे रिलेटेड सभी टूर्नामेंट आप यूट्यूब के ऊपर लाइव देख पाएंगे। तो यूट्यूब के ऑपरेटर श्री मिस्टर भावेश भाई पटेल, कैमरामैन उमेश भाई पटेल और यूट्यूब स्कोरर दिगंत पटेल, ये सभी Amadhara से बिलोंग करते हैं। उनके अलावा स्कोरर जो क्रिक हीरोज के scorer, online application, mobile application Crick Heroes की जो होती है, उनके जो स्कोरर है, कल हमारे साथ अभी पटेल जुड़े थे अब्रामा से, आज स्मित पटेल जो वो भी अब्रामा से बिलोंग करते हैं, आज हमारे साथ वो जुड़ चुके हैं। और आप सभी का यहाँ पे मैं स्वागत करता हूँ Rajesh Acharya as a commentator के तौर पे। बहुत बहुत धन्यवाद सभी कमेटी मेंबर्स का, VIJALPORE कमेटी का, इस सेवन स्टार ग्रुप का, कि जिन्होंने मुझे यहाँ पे मौका दिया कमेंट्री देने का, बहुत बहुत धन्यवाद उनका। तो जल्द ही पहला मैच शुरू होगा। जी हाँ, लाइव एक्शन के साथ
ભાઈ સ્પોન્સરનું નામ લખી લે.
क्वालिफायर पहला, it's a mega Sunday, it's a super Sunday, तेरह फरवरी, सेवन स्टार कप का तीसरा दिन, अहम दिन ये, काफी इंपॉर्टेंट डे। जो चार टीमें जिसका सबको इंतजार था कि आठ आठ टीमें जो इस पूरे टूर्नामेंट में जिन्होंने हिस्सा लिया था, कौन सी चार टीमें क्वालिफाई होगी, तो वो इंतजार अब खत्म हो चुका है।
પાણી વોટર જે એમ વોટર સપ્લાય.
तो चार टीमें हमें मिल चुके हैं, Nirav eleven, chocolate warriors, Zenith warriors और मराठा वॉरियर्स, ये सभी चार टीमें। पहला मुकाबला qualifier one, Nirav eleven, Nirav eleven won the toss, decided to fielding first. They are invited to Chocolate Warriors for the bat first. Let's play. That's how we go. The first delivery of the Sunday. हल्के हाथों से सीधे बल्ले से खेला है, फील्डर मौजूद है कवर की दिशा में। Very early get up the mark with the single, intentionally gently push in front of the cover area only for the single. अपना खाता खुला इस एक रन की मदद से और टीम का भी खाता खुलता हुआ।
सभी मुकाबले काफी महत्वपूर्ण, इंपॉर्टेंट हो गए। वैसे ये मुकाबला सीधा फाइनल का टिकट तय करता है, जो टीम जीतती है फाइनल का टिकट प्राप्त होता है। जो भी टीम इस मैच को जीतती है, जो हारती है उसे एक और मौका मिलता है क्वालिफायर टू खेलने का। <clears throat> अच्छी गेंदबाजी, ऑफ स्टंप के बाहर सफल करके स्क्वायर लेग के ऊपर से खेलने का प्रयास किया था, लेकिन गति में परिवर्तन किया था। चॉकलेट वॉरियर्स जो अपने विनिंग कॉम्बिनेशन के साथ उतरी है इस टीम में, कोई चेंजेस नहीं किया है उन, उन्होंने अपनी टीम में, दोनों टीम सेम कॉम्बिनेशन के साथ। रिवर्स अटेम्प्ट किया, कनेक्शन हुआ है और बेहतरीन बैकवर्ड पॉइंट्स और शॉर्ट और थर्डमैन के बीच में से छक्का बटोरा, पारी का पहला छक्का आता हुआ। क्या बात है, बेहतरीन shot. Vishal Panchal start in his own style, क्या बात है, रिवर्स स्वीप के अंदाज में ये ट्रेडमार्क शॉट बन चुका है अब तो Tennis cricket में। इस बार सफल किया है, फील्डर मौजूद है शॉर्ट मिड विकेट की दिशा में। स्कोरिंग डिलीवरी थी वैसे तो अगर देखा जाए तो फुल टॉस थी ऑफ स्टंप के बाहर, लेकिन पहले से मन बनाया था कि वो उसे मिड विकेट स्क्वायर लेग की दिशा में खेलेंगे। ऑफ स्टंप के बाहर पीछे एक शॉर्ट थर्ड मैन है, पॉइंट है, कवर है, सामने की ओर मिड ऑफ और एक्स्ट्रा कवर या ऑफ साइड की फील्डिंग। धीमी गति की गेंद, इनसाइड आउट शॉट, हवा में है, फील्डर से काफी दूर है तो आउटफील्ड तेज है तो चौका रुकेगा नहीं। बहुत ही बढ़िया शॉट ऑफ स्टंप के बाहर, स्कोर बढ़ता हुआ 11 रन। एनर्जी थी शॉट के पीछे। ऑफ स्टंप के बाहर हाफ वॉली गेंद थी, एक्सटेंशन अच्छा प्राप्त किया बल्लेबाज ने। Sir nice bowling, sir nice bowling, wide is yorker outside the off stump. Batsman wants to play again inside out, but this time over cover area, no any connection and finish the over with the dot ball after completing first over. 11 run बिना किसी विकेट के नुकसान पे चॉकलेट वॉरियर्स।
केयूर वेजपरा जिन्होंने अपने पहले ओवर में 11 रन खर्च किए। अब गेंदबाजी का भार संभालेंगे कैनिल टंडेल कमेंट्री एंड से। अमित ठुमर स्ट्राइक के ऊपर, चॉकलेट होम्स के ऑनर, ट्रॉफी के वो स्पॉन्सर है। अच्छी गेंदबाजी। वहां पे जब मैं सुबह वहां पे पिच देख रहा था तो जी सैंड से जो गेंदबाजी हो रही है वहां पे ये जो अभी टप्पा पड़ा ना, वहां पे थोड़ा सरफेस अलग है, ऊपर से अलग से थोड़ी ग्रास डाली गई है, तो वहां पे जब गेंद गिरती है ना तो थोड़ा अतिरिक्त बाउंस मिलता है। ये इस गेंद के ऊपर दिखा। ऑफ स्टंप के बाहर, ज्यादा बाहर तो वाइड होगी। अतिरिक्त रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 12 रन, और इस वाइड की मदद से अतिरिक्त का भी खाता खुल गया। हवा में है, फील्डर है उसके नीचे मौजूद। ड्रॉप कैच, ये तो आसान सा रेगुलेशन कैच था, उसके नीचे भी आ गए थे, पोजीशन भी पूरी तरीके से बना ली थी, सब कुछ सही था, लेकिन अंत में गलत क्या किया कि आपने कैच नहीं लिया। ये क्वालिफायर का दबाव है। जी हाँ, ये लीग मैच नहीं है। केयूर मौजूद थे, गलती कर दी, मौका दिया है अमित को, देखना होगा कितना नुकसान पहुंचाएंगे। लेग स्टंप के बाहर ये गेंद को गैप में धकेला है तो आउटफील्ड तेज है तो चौका रुकेगा नहीं, स्क्वायर लेग की दिशा में चौका आता हुआ बेहतरीन शॉट, 16 रन। क्योंकि पिछली गेंद के ऊपर कैच छूटा, ये चौका गया। सफल किया ऑफ स्टंप के बाहर, पैरों पे गेंद टकराई। पहले थोड़ा जल्दी शॉट खेल गए। जी हाँ, वहां वे दिखा रहे थे कि थोड़ा अगर फाइन लेग का एरिया चूज करते ना तो कुछ अलग परिणाम आता था, लेकिन इसके ऊपर जो टाइम टू परफेक्शन होना चाहिए ना वो नहीं था। अच्छी वापसी, चौका आया, उसके बाद डॉट डिलीवरी, 17 रन बिना किसी विकेट के नुकसान पे चॉकलेट वॉरियर्स। पावर प्ले का आखिरी ओवर चल रहा है ये। लॉन्ग ऑफ का फील्डर मिड ऑफ के ऊपर अब थर्टी यार्ड सर्कल के अंदर, सामने लॉन्ग ऑन है, डीप में मिड विकेट है।
छोटी गेंद और किनारा लगेगा तो भी वहां से पीछे तो चौका निकल जाएगा, क्योंकि वो फाइन लेग का जो एरिया है ना वो थोड़ा छोटा एरिया होता है। और सबसे बड़ी बात कि आउटफील्ड इस ग्राउंड का बेहतरीन है। 21 21 रन। प्रयास लगातार कर रहे थे ऑफ स्टंप के बाहर सफल होके खेलने का, इस बार कनेक्शन हुआ, उतना ठीक नहीं हुआ लेकिन फिर भी वेलकम बाउंड्री आ गई। फुल टॉस गेंद, ये तो तोहफा था और नो बॉल भी था और उसके ऊपर one bounce straight into the fence. ये ओवर बड़ा हो रहा है, ये ओवर महंगा हो रहा है। 25 run.
ને ઉડે તારી ઓઢણી.
What a start here for the Chocolate Warriors after completing two over, 26 on board. There is a room outside the off stump. Slash very hard, but there is a fielder into the deep. Chance for only single. And now the score 27. Round the wicket और राइट हैंड बल्लेबाज को तो ज्यादातर प्रयास रहेगा कि ऑफ स्टंप के बाहर गेंदबाजी होगी, क्योंकि जब राइट हैंड गेंदबाज राउंड द विकेट आता है ना तो उसका प्रयास वहीं रहता है। अगर वो ओवर, ओवर द विकेट आता है तो उसका मतलब कि वो विकेट टू विकेट गेंदबाजी करेगा, लेकिन यहाँ पे ऑफ स्टंप के बाहर ज्यादा होगी। इस बार फुल टॉस गेंद को रिवर्स स्वीप के अंदाज में खेला है, लॉन्ग लेग जी बैकवर्ड पॉइंट के ऊपर से छक्का जड़ दिया, बेहतरीन शॉट, क्या बात है। ये दूसरी बार अटेम्प्ट किया और दोनों बार सक्सेस रहे। 33 रन।
फिर से रिवर्स एटम कनेक्शन इस बार भी हुआ है कवर के ऊपर से। इस बार मिलेंगे कितने रन देखना होगा, छह रन पूरे। क्या बात है, लगातार दो गेंदों के ऊपर दो कंसेक्यूटिव सिक्सेस और द स्कोर 39 रन। जी हाँ, मैक्सवेल बन गए हैं पूरी तरीके से विशाल तो। इस बार सफल किया ऑफ स्टंप के बाहर, एरिया चुना कौन सा, मिड विकेट का। गेंद जा रही है सीमा रेखा की ओर, लेकिन फील्डर बीच में मौजूद था। वन बाउंस सीधा फील्डर के हाथ में। एरिया अच्छा चुना था क्योंकि जो मिड विकेट स्क्वायर लेग के बीच में जो गैप था ना, वैसे तो वहीं पे मारा था, लेकिन थोड़ी अभी भी गेंद नहीं है उसकी वजह से ट्रैवल नहीं की। लेकिन जो दो बड़े शॉट रिवर्स स्वीप के अंदाज में खेले ना, मजा आ गया देख के। मैक्सवेल की याद दिला दी, पॉइंट के ऊपर से, उसके बाद कवर के ऊपर से। चालीस रन, अच्छी गेंदबाजी। क्योंकि जो मैंने बात की ना कि राइट हैंड गेंदबाज राउंड विकेट प्रेडिक्टेबल बन जाता है कि गेंदबाजी ऑफ स्टंप के ऊपर करेगा, और जब रिवर्स स्वीप इस, आप इस तरह से खेल सकते हैं ना, तो ये सबसे बढ़िया ऑप्शन। आपको प्रेडिक्टेबल नहीं होना है गेंदबाजी में। प्रेडिक्टेबल अगर आप बनेंगे तो आप जल्दी पढ़ लिए जाएंगे। फिर से वही प्रयास, इस बार किनारा लगा है, फील्डर है मौजूद गली में, दूसरे अटेम्प्ट पे लेने का प्रयास, लेकिन ड्रॉप चांस। ये दूसरा मौका, पहली ओवर में भी कैच छूटा था अमित का, इस बार इस ओवर में भी कैच छूटा है। तो ये मसला कल से मैं देख रहा हूं, पता नहीं हाथों में क्या लगा के आते हैं कि कैच ले नहीं रहे। गली में मीत मौजूद थे, वहां पे आखिरी गेंद के ऊपर मौका बना था, रिवर्स स्वीप खेलने के प्रयास में ऊपरी किनारा लगा।
कैच आपको लेने पड़ेंगे। अगर आप मौके देंगे बल्लेबाज को, ये तो दोनों सेट बल्लेबाज है। 42 बयालीस रन जड़ चुके हैं, मात्र तीन ओवर का खेल हुआ है चौदह की औसत से, और ये क्वालिफायर वन है। जीतने वाली टीम सीधा फाइनल का टिकट हासिल करेगी। ये काफी इंपॉर्टेंट मुकाबला है। ये प्लेऑफ वैसे भी सभी मैचेस इंपॉर्टेंट होंगे। आप किसी भी स्टेज के ऊपर अपने आप को बैकफुट पे नहीं रख सकते, आपको बैक करना होगा, कैच लेने होंगे, अच्छे फील्डिंग में प्रयास करने पड़ेंगे, डॉट बॉल के ऊपर ज्यादा अब भरोसा जताना पड़ेगा। कैनिल गेंदबाजी के ऊपर पहला ओवर महंगा रहा था, केयूर ने अपना स्पेल खत्म किया, दो ओवर में 27 रन उन्होंने दिए। ये शॉट अच्छा है, ये कनेक्शन अच्छा है, ये कितना कनेक्शन, पूरा छह रन मिलेगा। कड़क शॉट खेला स्क्वायर लेग के ऊपर से, पहली गेंद के ऊपर छक्का, तो अब दबाव में गेंदबाज 48 रन। सफल क्या इस बार उसी दिशा में, और इस बार भी दो गेंदों में लगातार दो छक्के, क्या बात है, दो कंसेक्यूटिव सिक्स, दोनों स्क्वायर लेग के ऊपर से, और दोनों बार क्या किया, ऑफ स्टंप के बाहर गए, लेंथ को पिक किया, उसको पड़ा और छक्का जड़ा स्क्वायर लेग के ऊपर से। दो गेंदों में लगातार दो बड़े शॉट, दबाव में गेंदबाज कैनिल। अच्छी गेंदबाजी, अच्छी गेंदबाजी, जान गए थे कि ऑफ स्टंप के बाहर सफल करेंगे, वहां से अपने आप के लिए जगह बनाएंगे। बैकफुट पे जाके जो ताकत मिलती है ना, उसका वो प्रदर्शन कर रहे हैं, क्योंकि आपका जो पूरा वेट वो बैकफुट के ऊपर ट्रांसफर हो जाता है ना, तो ताकत मिलती है। 54 फिर से वही प्रयास, इस बार ऑफ स्टंप के बाहर ज्यादा सफल कर गए। कनेक्शन उतना ठीक हुआ नहीं, क्योंकि ये गेंद ऊपर वाली नहीं थी, ये थोड़ी आगे थी, बिल्कुल बल्ले के नीचे लगा। और एक रन के साथ 49 के ऊपर विशाल, और स्कोर पहुंचता हुआ 55 रन। 55 रन में 49 रन मात्र विशाल के हैं। दो अतिरिक्त रन आए थे और चार के ऊपर अमित ठुम्मर सपोर्टिंग रोल अदा कर रहे हैं। अमित, सही बात है ये। ऑफ स्टंप के बाहर सीधा खरबूजे को देख के खरबूजा रंग बदल रहा है। यहाँ पे Amit Thummar join the party with Vishal and the first maximum for the Amit over umpire area. सीधा तीर के जैसा सीधा 61 रन इस छक्के की मदद से। बेहतरीन शॉट, मान गए, क्या बढ़िया बल्लेबाजी दोनों छोर से। 61।
ये इस बार भी सीधा है और सामने फील्डर मौजूद है, कोई गलती नहीं करेंगे क्योंकि ये अलंग डाउन द ग्राउंड ये शॉट को खेला था एक रन के साथ। ये ओवर की समाप्ति, चार ओवर की समाप्ति के बाद 62, बासठ रन बिना किसी विकेट के नुकसान पे चॉकलेट वॉरियर्स 49, उनचास के ऊपर विशाल सफर तय कर चुकी है चॉकलेट वॉरियर्स की टीम। ये पहला जो सफर रहा ना वो नीरव इलेवन के लिए कुछ इतना खासा ठीक नहीं रहा है। तो हमारे साथ अब जुड़ चुके हैं यहाँ के सबसे जाने माने जानी पहचानी आवाज तुषार भाई व्यास, सभी के चहीते लोकल मैन यहाँ के। वैसे तो जहाँ भी जाते हैं अपना सिक्का जमा देते हैं, बहुत ही बढ़िया उम्दा इंसान है। तो अब माइक पे मैं उनको इनवाइट करूंगा। वेलकम तुषार भाई।
थैंक यू राकेश भाई, काफी बड़ा मैच और अमित टुम्बल ने सीधा लगाया हुआ और यहाँ पे एक विकेट हो सकता था, लेकिन नो मैन लैंड्स के अंदर गिरी एक रन के साथ। रनों की संख्या के बढ़ती हुई 62, 63 रन। आज का ये बड़ा मुकाबला, जो टीम जीतेगी वो फाइनल में जाएगी, क्वालिफायर वन। और यहाँ पे मैक्सवेल अपने 49 रनों के साथ क्रीज के ऊपर जमे हुए हैं और वापस रिवर्स स्वीप लगाने का प्रयास, लेकिन उस बार सफल नहीं हो सके। दरमियान के ऊपर से लगाना चाहते थे। रनों की संख्या यहाँ पे रुकी हुई 63, अभी तक किसी विकेट का नुकसान नहीं। जादव, जतिन जादव नीरव इलेवन के काफी अच्छे ऑलराउंडर, हल्के कदमों के साथ आगे बढ़ते हुए। मैक्सवेल की उस कट शॉट की वजह से मैक्सवेल अपने 50 रन पूरे करते हुए। कॉन्ग्रेचुलेसन मैक्सवेल। रनों की संख्या जा पहुंची है 64। 20 गेंदों के ऊपर 50 रन बनाए हैं, 250 के स्ट्राइक रेट के साथ मैक्सवेल अपनी पारी को आगे बढ़ाते हुए। इंडियन मैक्सवेल, जी हाँ, ये हमारा VIJALPORE का मैक्सवेल है, वही चलेगा VIJALPORE में तो।
अमित लॉग ऑन की दिशा में खेलते हुए सिर्फ एक ही रन अभी तक बढ़िया ओवर ये होती हुई नीरव इलेवन के लिए जतिन जादव की ओर से सिर्फ तीन रन। रनों की गति को जो बढ़ाया था वो गति को उन्होंने रोका है जतिन जादव ने। दूसरे हाफ में नीरव इलेवन को वापसी करनी होगी, बड़ा मैच। वापस टर्नमेंट की दिशा में और उस बार वहां पे प्लेयर्स को रखा था। डीप डीप में फील्डर मौजूद है, सिर्फ एक ही रन, एक रन के साथ 66 रन। मैच की ये पांचवी ओवर काफी अभी तक की काफी बढ़िया ओवर रही है जतिन जादव की। सिर्फ चार रन दिए हैं वापसी करती हुई। और अमित ठुम्मर ने उठा दिया उस बार मिड विकेट की दिशा में छह रन। और इसी के साथ पांच ओवर की समाप्ति के बाद।
पांच ओवर के बाद सेवेंटी टू बहत्तर रन बिना किसी विकेट के नुकसान पे। यह सबसे बड़ा एडवांटेज है कि विकेट कोई गिरा नहीं है। पिछला ओवर बहुत ही बढ़िया गुजर रहा था, आखिरी गेंद के ऊपर एक गलती कर दी और जतिन ने छक्का खा बैठे। अच्छा ओवर गुजर रहा था लेकिन फिनिश अच्छा किया। 72 ये ऑफ स्टंप के बाहर सफल करके खेलने का प्रयास था, टारगेट था square leg mid wicket, run out का मौका। जी नहीं, नाराज है फील्डर वहां पे, क्योंकि जो क्रिकेटिंग टैक्टिक टैक्टिक जो होता है ना कि रन आउट करने के लिए आपको स्टंप के पीछे आना पड़ता है, वहां पे वो थोड़ा आगे निकल गए थे, उसकी वजह से पूरा चांस मिला बल्लेबाज को वापस अपनी क्रीज में आने का। 73 शुरुआत अच्छी हुई है इस ओवर में गेंदबाज टंडेल प्रियांक। कमेंट्री एंड से छठा ओवर, पहला क्वालिफायर ये चल रहा है।
ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद को लॉन्गन के ऊपर से उड़ाया है, फील्डर है मौजूद तो मात्र एक ही रन प्राप्त होगा। एक दो एक दो रन से तो नीरव इलेवन को इतनी दिक्कत होनी नहीं चाहिए, क्योंकि वापसी करनी पड़ेगी। पहले जहां चार ओवर में 62 15 के ऊपर का औसत चल रहा था, उसको नीचे लाने का प्रयास है, कंट्रोल गेंदबाजी करनी पड़ेगी। यह शॉट अच्छा है, ये पोजीशन में अच्छे आए थे और फील्डर वहां पे मौजूद थे, लेकिन मात्र गेंद को वापस उठाने के लिए जाएंगे। वन बाउंस चौका इस बार मिड विकेट की दिशा में, स्कोर बढ़ता हुआ 78 रन। फुलटॉस गेंद, नो बॉल का इशारा अंपायर अनस लहर के द्वारा, और अगली गेंद फ्री हिट होगी, इस गेंद के ऊपर छक्का। फुलटॉस गेंद थी और खराब गेंद को सही नसीहत छक्के में उसे तब्दील कर दिया स्क्वायर लेग के ऊपर से। प्रियांक तंडिल के द्वारा अपने पहले ही ओवर में फ्री हिट है ये, हाथ खोलने का मौका। अच्छी गेंदबाजी, फॉलो किया बल्लेबाज को, ये सोच अच्छी लगी मुझे, क्योंकि ऑफ स्टंप के बाहर बल्लेबाज सफल इसीलिए करता है ताकि वो अपने आप के लिए जगह बना सके, अपने आप के लिए रूम बना सके। अगर आप middle of the wicket to wicket गेंदबाजी करेंगे या तो चौथे स्टंप के ऊपर गेंदबाजी करेंगे तो उनके रडार में आएगी। ये सोच अच्छी है कि आप फॉलो कीजिए उनको, वहां से मार्जिन ऑफ एरर कम होता है, रूम कम हो जाता है। 85 फिर से यही गेंदबाजी, जी हाँ ये अच्छी सोच, रनआउट का मौका लेकिन हाथ में कलेक्ट हुई नहीं गेंद। जल्दबाजी दिखाने के प्रयास में गेंद को पहले कलेक्ट करना था, लेग बाई का इशारा अंपायर नईम रावत का, लेग बाई का इशारा और अतिरिक्त लेग बाई की मदद से स्कोर 86 86। इस ओवर की आखिरी गेंद होगी, वापसी की है पिछली दो गेंदों में। अच्छे से खत्म करना चाहेंगे इस ओवर को क्योंकि 13 रन ऑलरेडी इस ओवर में आ चुके हैं। फुल टॉस गेंद लेकिन सामने डाउन द ग्राउंड खेला है शॉट को, फील्डर मौजूद है, एक रन का ही चांस मिलेगा। एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 87 after completing 6 over chocolate warriors 87 without loss.
छह ओवर के बाद सतासी रन चॉकलेट वॉरियर्स। क्या शुरुआत है क्वालिफायर वन में, जिस प्रकार की बल्लेबाजी होनी चाहिए ठीक उसी तरीके से जो प्लान किया था उसी प्लान के तहत एग्जीक्यूट करते हुए उस प्लान को बेहतरीन तरीके से अमल किया है उस प्लान का, विकेटें गवाई नहीं है। 21 के ऊपर अमित ठुमर और विशाल पांचाल 62 बासठ के ऊपर खेलते हुए। जतिन गेंदबाजी के ऊपर अपने स्पेल का दूसरा ओवर, पहले ओवर में 10 रन दिए थे। कनेक्शन इस बार ठीक हुआ नहीं है, मिड ऑन के ऊपर से खेलने का प्रयास था लेकिन थोड़ा जल्दी खेल गए शॉट को। अठासी रन, 88 रन, इस एक रन सिंगल की मदद से स्कोर बढ़ता हुआ। ये दो ओवर जो बाकी है डेथ ओवर, उसमें वापसी करनी पड़ेगी। सौ के अंदर रोकने का प्रयास मेरे ख्याल से करना चाहेंगी नीरव इलेवन, लेकिन दो सलामी बल्लेबाज बढ़िया फॉर्म में है। रिवर्स अटेम्प्ट किया है लेकिन पहले से अपना शॉट खेल गए। थर्डमैन की दिशा में उसको टारगेट करना चाहते थे, पोजीशन में अच्छे आ गए थे। ये गेंद भी थी रिवर्स स्वीप खेलने वाली, क्योंकि बैक ऑफ लाइन गेंद थी, ऊपर डाली थी, तो ऊपर जब गेंद डालते हैं तो रिवर्स स्वीप आज आप खेल सकते हैं, लेकिन वो तो टाइम टू परफेक्शन होता है ना, वो कनेक्शन टू परफेक्ट, वो नहीं हुआ। 88 88 रन, सातवां ओवर चल रहा है ये। सफल किया है इस बार, लगातार तीन गेंदों के ऊपर तीन अलग अलग शॉट। पहले अमित ठुमर जिन्होंने सीधा खेला, उसके बाद विशाल पहले रिवर्स स्वीप अटेम्प्ट किया, उसके बाद ऑफ स्टंप के बाद सफल किया, बैकफुट पे गए, जगह बनाई, लेकिन कनेक्शन हो नहीं रहा। अच्छी गेंदबाजी जतिन के द्वारा, अच्छी गेंदबाजी, प्रयास लगातार कर रहे हैं और वैसे भी डेथ ओवर चल रहे हैं, विकेट दस आपके हाथ में है तो ये तो होगा, एफर्ट तो आप करेंगे। फिर से वही गेंदबाजी, लेकिन इस बार ऑफ स्टंप के ज्यादा बाहर फॉलो किया, इस बार फॉलो किया था। पिछली गेंद के ऊपर रूम था, लेग बाई का इशारा, पैरों के ऊपर गेंद टकराई। अच्छी वापसी, अच्छी गेंदबाजी, डेथ ओवर में गेंदबाजी अच्छी हो रही है। जतिन सबसे बढ़िया गेंदबाज लगे, मात्र अब तक अपने 10 गेंदों में 11 रन ही दिए हैं। ये दो गेंदें इंपॉर्टेंट होगी, अच्छे तरीके से खत्म करना चाहेंगे अपने स्पेल को। अमित 22 के ऊपर 89।
ये कनेक्शन हुआ है, क्रॉस बैटेड शॉट खेला है, फील्डर मौजूद है डीप में, काउ कॉर्नर के ऊपर फील्डर मौजूद था। एक रन के साथ कुछ दिक्कत नहीं होगी। वापसी की है जी हाँ नीरव इलेवन ने। पहले चार ओवर में जहां जहां बासठ रन बने थे, तो उसके बाद जो तीन ओवर हुए हैं, जो सत्रह गेंदे, उसमें अब तक अट्ठाईस रन बने हैं, तो वापसी मानी जाएगी ये अच्छी। इस ओवर की आखिरी गेंद, नब्बे रन बॉल के ऊपर, रिवर्स स्वीप खेलने का और सीधा विकेटों के ऊपर बढ़िया गेंदबाजी, रिवॉर्ड मिला है अच्छी गेंदबाजी का, अच्छे टप्पे के ऊपर अच्छी लेंथ के साथ गेंदबाजी हुई है, उसका रिवॉर्ड विकेट के रूप में मिला। नब्बे के ऊपर पहला विकेट गिरा है चॉकलेट वॉरियर्स का। Vishal Panchal has to depart on sixty two thirty ball, छह छक्के शामिल और पांच चौके। जतिन यादव को सफलता मिली।
म्यूजिक बजा थोड़ा।
पहले विकेट लेते लेते सात ओवर गुजर गए। सिक्सटी टू विशाल बेहतरीन पारी, एक स्टैंड आउट पारी, जो स्टार्ट चाहिए था ना, वो प्लेटफॉर्म जो खड़ा करना था ना, वो अपनी टीम को अच्छी पोजीशन में खड़ा करके गए हैं। अच्छी गेंदबाजी, बिल्कुल बॉटम एज पे लगी थी बल्ले के। दूसरा रन लेना चाहते थे सुनील, मना किया उनको। अमित ठुम्मर सेट बल्लेबाज तेईस के ऊपर एक बढ़िया सपोर्टिव रोल उन्होंने अदा किया है, एक छोर से संभाला है अपनी टीम को। अच्छी गेंदबाजी ऑफ स्टंप के बाहर, जो मैं कल भी मैंने जो बात कही थी, ऑफ स्टंप के बाहर अगर आपके पास अच्छी गति है तो वहां की उस लेंथ के ऊपर गेंदबाजी करना डेथ ओवर में सबसे बड़ी ऑप्शन माना जाता है। विकेटों के लिए अगर आप जाएंगे डेथ ओवर में तो शायद बड़े शॉट देखे जा सकते हैं, लेकिन ये बचने का प्रयास है, सही ऑप्शन। फिर से उसी दिशा में, it's a nice bowling, it's a nice bowling again outside the off stump. ये कंसिस्टेंसी होनी चाहिए गेंदबाज में।
आप दो ओवर में आपने वापसी की है, अब यहां से देखोगे ना तो बॉडी लैंग्वेज पूरा शारीरिक भाषा अलग नजर आ रही है फील्डिंग साइड की। जो पहले चार ओवर में कंधे झुके हुए थे, अब वापिस खड़े हुए हैं वो। कनेक्शन इस बार अच्छा हुआ है आड़े बल्ले से, फील्डर वहां पे मौजूद है लेकिन दर्शक बन के रह गए। देखना होगा कितने, चार रन जी, चौका अंदर गेंद गिरी, वन एक टप्पा, one bounce straight into the fence. इस चौके की मदद से 95 एक वेलकम बाउंड्री आती हुई। दस गेंदों के बाद ये एक बाउंड्री आई है तो वेलकम बाउंड्री मानी जाएगी। Sir nice bowling, yorker wide yorker बिल्कुल सामने की दिशा में खेला, डाउन द ग्राउंड. सुनील जिन्होंने चौके की मदद से अपना खाता खोला है, अब नॉन स्ट्राइक एंड के ऊपर वो रहेंगे। 96 छियानवे रन, क्या सौ रन का आंकड़ा छुएगी? तीन फिगर में स्कोर बोर्ड के ऊपर दिखेगा, ये गेंद वो तय करेगी। बड़ा शॉट चाहेंगे, चौका या छक्का लगाने का प्रयास होगा, आखिरी गेंद है। ऑफ स्टंप के बाहर हवा में सामने छक्का मिलेगा, क्या बात है, क्या बात है। पहले ओवर में जहां से छह रन के साथ शुरुआत की थी और खत्म भी छह रन के साथ ही किया है, तो बेहतरीन तरीके से पारी को यहां पे बनाया। 102 रन, आठ ओवर की समाप्ति हुई। चॉकलेट वॉरियर्स पहला क्वालिफायर, टॉस जीता था नीरव इलेवन ने, फील्डिंग का उनका फैसला रहा। पहले चार ओवर में काफी गलत साबित हुआ, लेकिन उसके बाद जो बाकी के चार ओवर रहे, जहां पहले चार ओवर में पंद्रह से ज्यादा का औसत चल रहा था, तो आखिर के चार ओवर में दस रन की औसत से चालीस रन बने और बोर्ड के ऊपर 102 रन जड़ दिए। मानना पड़ेगा बेहतरीन पारी खेली विशाल पांचाल बासठ रन तीस गेंदों में। अमित ठुम्मर नाबाद रहे सोलह गेंदों में तीस रन। गेंदबाजी में तो मात्र एक ही विकेट प्राप्त हुआ जतिन जादव को, अच्छी वापसी करवाई अपनी टीम को। आखिरी दो ओवर उनके बहुत ही बढ़िया रहे और टंडेल प्रियांक दो ओवर में छब्बीस रन आखिरी ओवर उन्होंने डाला। पहले दो गेंदबाज महंगे रहे, कैनिल जिनको दो ओवर में पैंतीस रन पड़े, केयूर वेजपरा जिनको दो ओवर में सत्ताईस रन। तो यह है पहली पारी का लेखा जोखा। बहुत ही जल्द आपसे वापस जुड़ेंगे इस क्वालिफायर वन के दूसरे इनिंग के लिए।
कप्तान टॉस के लिए आ जाए। और आज का ये पहला क्वालिफायर मुकाबला चॉकलेट 11 और नीरव 11 के बीच में। अहम मुकाबला दोनों टीमों के बीच में। जो टीम जीतेगी वो सीधी फाइनल में जाएगी, लेकिन जो टीम हारेगी उनके पास भी एक और मौका रहेगा। काफी बड़ा मैच आज के दिन की शुरुआत में नीरव 11 और चॉकलेट 11 के बीच में, जहां पे पहली पारी का लेखा देखा जो है देखा जाए तो मैक्सवेल ने एक अच्छी कहानी लिखी है अपनी टीम के लिए।
103 का यहाँ पे टारगेट अब सेट किया है। केयूर, कैनिल टंडेल, हेमंत, इन सभी के ऊपर नजरें रहेगी, क्योंकि नीरव इलेवन के ये जो मुख्य बल्लेबाज है इनके ऊपर काफी दारोमदार रहता है।
કેટલા આવ્યો?
बॉलर कौन?
केयूर वेजपरा और भाविन पटेल सलामी बल्लेबाज के तौर पे। Abhishek Tandel will start the proceeding in the bowling attack from the commentary end. Left arm fast गेंदबाज अभिषेक टंडेल। 102 रन का टारगेट, 103 रन का टारगेट है, तो आपके डिपॉजिट में रन तो है। पहले दो ओवर पावर प्ले काफी महत्वपूर्ण होगा। जब भी कोई टीम चेस करती है तो पावर प्ले काफी महत्वपूर्ण होता है। Short third man point extra cover cover के साथ गेंदबाजी करेंगे। छोटी गेंद थी लेग स्टंप के बाहर, वाइड के साथ शुरुआत, वाइड के साथ शुरुआत की है। लेग स्टंप के बाहर ट्रैवल कर रही थी गेंद। इस मैच के दो अंपायर अनस लहर स्क्वायर लेग अंपायर और फ्रंट अंपायर के तौर पे मेन अंपायर नईम रावत, नईम रावत इस ओवर में। गेंद ये अच्छी है, हवा में है, फील्डर उसके पीछे पहुंच नहीं पाए। वैसे तो लॉन्ग ऑन और डीप मिड विकेट मौजूद था, अगर लॉन्ग ऑन का फील्डर शायद प्रयास करता तो मेरे ख्याल से हाफ चांस बन सकता था, क्योंकि पीछे पीछे भागना उतना आसान नहीं होता, लेकिन पीछे से आगे आना वो थोड़ा सरल हो जाता है। वो टैक्टिक, वो फील्डिंग में जो होते हैं वो आपको समझने पड़ते हैं। हाफ चांस लॉन्ग ऑन के फील्डर के लिए हाफ चांस माना जा सकता है। हवा में ज्यादा गेंद रही थी, मात्र हल्के हाथों से खेला था, इंटेंशनली जेंटली पुश किया था मात्र। दो रन, स्कोर बढ़ता हुआ। ये शॉट कड़क है, ये शॉट अच्छा है, ये शॉट गैप में है, आउटफील्ड तेज है, देखना होगा कितने रन जी नहीं रोका है। नई गेंद है उसकी वजह से थोड़ी गति कम होगी पड़ने के बाद, अन्यथा ये शॉट बहुत ही अच्छा खेला था। जो लेंथ था उससे पिक किया था, हाफ वाली गेंद थी ऑफ स्टंप के बाहर, बल्ला चलाया था तेज गति से। भाविन पटेल अपना खाता खोला दो रन की मदद से, स्कोर बढ़ता हुआ चार रन। ये शॉट अच्छा है, बिल्कुल सामने, इस बार देखना होगा चौका मिलेगा जी नहीं, इस बार भी रुक गई है। नई गेंद है ना, पड़ने के बाद ये जब लॉन वाला ग्रास वाला ग्राउंड होता है तो नई गेंद में ऐसी दिक्कत होती है, पड़ने के बाद थोड़ी गति कम होती है गेंद की, लेकिन शॉट दोनों ही अच्छे खेले। एरिया बहुत ही बढ़िया, मात्र मिड ऑफ के ऊपर खेलने का प्रयास कर रहे हैं। सही सोच बल्लेबाज भाविन की। छह रन, स्कोर बढ़ता हुआ।
ये शॉट अच्छा है, ये शॉट हवा में है, फील्डर है उसके नीचे मौजूद, गलती नहीं करेंगे, पहले विकेट का पतन। जी हां, अभिषेक टंडेल जिस काम के लिए उनको लगाया था अपनी टीम को वेरी अर्ली ब्रेक थ्रू दिलाया है। छह रन के ऊपर नीरव इलेवन का पहला विकेट गिरता हुआ। Abhishek Tandel strike for his team in his first over and the Bhavin Patel has to departs on four run. पहला विकेट प्राप्त करवाया है अपनी टीम को अभिषेक टंडेल। लगातार एक ही टप्पे के ऊपर गेंदबाजी कर रहे थे और लगातार मिड ऑफ के ऊपर शॉट खेल रहे थे बल्लेबाज, लेकिन इस बार कामयाब नहीं हुए। जतिन जादव गेंदबाजी में अच्छा दिन रहा है आज उनका, बल्लेबाजी के ऊपर नॉन स्ट्राइक एंड के ऊपर, स्ट्राइक के ऊपर है केयूर वेजपरा। कल दूसरा दिन दूसरा मैच अच्छा रहा था केयूर के लिए, अच्छे फॉर्म में थे। ऑस्टम के बाहर ये गेंद थी, वाइडिस यॉर्कर, फील्डर मौजूद है कवर की मिड ऑफ की दिशा में। अच्छी गेंदबाजी, लेफ्ट आर्म जो गेंदबाज होते हैं वो अमूमन दाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए परेशानी पैदा करते हैं। उसकी वजह यह कि उनका एंगल क्रिएट होता है, उनका जो हाथ का एक्सटेंशन आता है ना, जब गुड लेंथ के ऊपर पड़ेगी तो बाहर निकलेगी गेंद, ये उनका अमूमन नॉर्मल एंगल होता है। लेफ्ट आर्म को वो विकेट टू विकेट गेंदबाजी करते हैं जैसे ये, लेकिन इस बार सफल किया, रूम बनाए, अपने आप के लिए जगह बनाई वहां पे और छक्का जड़ दिया। वेलकम छक्का आता हुआ आखिरी गेंद के ऊपर छह रन के साथ ओवर की समाप्ति होती हुई। पहले ओवर की समाप्ति पे बारह रन एक विकेट के नुकसान पे नीरव इलेवन।
पहले ओवर की समाप्ति 12 रन। दीपक दीपक अब गेंदबाजी का भार संभालेंगे दूर वाले फार एंड से। पहले ओवर में 12 रन दिए हैं। अभिषेक टंडेल अच्छा ओवर गुजर रहा था, लेकिन एक स्लो बाउंस डालने के प्रयास में छक्का खा बैठे स्क्वायर लेग के ऊपर से। अच्छा शॉट वो खेला था केयूर वेजपरा ने, अच्छे फॉर्म में है वो, काफी अहम बल्लेबाज है अपनी टीम के लिए केयूर वेजपरा। एक मैच विनिंग पारी की जरूरत है आज उनके बल्ले से टीम को। ये क्वालिफायर वन है, क्वालिफायर इसी वजह से क्योंकि जो टीम जीतती है वो फाइनल में क्वालिफाई करती है। दीपक अच्छी गेंदबाजी, ऑफ स्टंप के बाहर हल्के हाथों से जेंटली पुश किया, फील्डर कवर की दिशा में मौजूद है, एक ही रन प्राप्त होगा। तेरह रन इस एक रन की मदद से 103 रन का टारगेट यहां पे सेट किया है चॉकलेट वॉरियर्स ने। टॉस जीता था नीरव इलेवन ने और एज वी एक्सपेक्टेड उन्होंने फील्डिंग का फैसला किया था। सोच विचारणा चलती हुई ये होना चाहिए, बातचीत होनी चाहिए दो बल्लेबाजों के बीच में। लगातार फील्डिंग में तब्दीलियां होगी। सामने अब मिड ऑफ है, एक कवर है, एक्स्ट्रा कवर में कोई फील्डर नहीं, बैकवर्ड पॉइंट है, पीछे शॉर्ट थर्ड मैन वो बिल्कुल सीधा खड़ा है short third man wicket keeper के साथ। रिवर्स अटेम्प्ट करने का प्रयास था क्योंकि पहली गेंद जो डाली थी ऑफ स्टंप के बाहर थी, इसीलिए बल्लेबाज ने मन बनाया कि जतिन केयूर जिन्होंने मन बनाया अपना कि वो रिवर्स अटेम्प्ट करेंगे, और वो जो कौन है उस बाउंड्री के ऊपर वहां से गेंद जल्दी निकल जाती है पीछे। अच्छी गेंदबाजी फॉलो किया इस बार बल्लेबाज को, जगह नहीं दी। वैसे तो अपने आप के लिए रूम बनाना चाहते थे, ये एक ट्रेडिशनल शॉट बन चुका है Tennis cricket में। मॉडर्न Tennis cricket में दो शॉट आप आपको ज्यादा दिखेंगे, एक रिवर्स और ऑफ स्टंप के बाहर सफल करके बैकफुट पे जाके हेलीकॉप्टर या तो फ्लिक शॉट, ये एक ट्रेडिशनल शॉट बन चुके हैं, ट्रेडमार्क हो चुका है ये Tennis cricket का। चौदह रन, फुल टॉस गेंद, फायदा उठाएंगे, देखना होगा, छह रन मिलेंगे। जी हां, मिड विकेट पे फील्डर मौजूद, लेकिन मात्र दर्शक बनके रह गए। व्हाट अ स्पेक्टेकुलर शॉट, दर्शनीय शॉट था। बीस रन नीरव इलेवन।
बीस रन इस छह रन की मदद से। ये शॉट कड़क है, ये शॉट अच्छा है, ये शॉट बड़ा है, ये शॉट देगा कितने रन? छह रन। बेहतरीन शॉट इस बार थर्ड मैन बैकवर्ड पॉइंट के बीच में से रिवर्स स्वीप के अंदाज में शॉट को उड़ाया, कनेक्शन अच्छा हुआ, प्रयास कर रहे थे, इस बार सफल हुए। छब्बीस रन। बेहतरीन शॉट जड़ा पिछली गेंद के ऊपर, एक दो गेंदों के ऊपर लगातार दो बड़े छक्के। हाँ, इस बार कनेक्शन हुआ नहीं है, बल्ला तो चलाया था इस बार भी, लेकिन ठीक तरीके बल्ले पे आए नहीं। दूसरा रन लेने का मौका, क्या बात है। Brilliant piece of running between the wicket, presence of mind ये होना चाहिए, साझेदारी ऐसे नहीं बनती। इस प्रकार के एक दो एक दो रन लेके भी बड़े साझेदारी होती है। दो ओवर के बाद अट्ठाईस रन एक विकेट के नुकसान पे नीरव इलेवन। अभिषेक टंडिल अपने स्पेल का दूसरा ओवर लेके आएंगे। पहले ओवर में बारह रन दिए थे, पहली पांच गेंदों में मात्र छह रन थे, उसके बाद आखिरी गेंद के ऊपर एक छक्का खा बैठे थे, वे एक विकेट भी उनको मिला है। तो कप्तान की ये सोच अच्छी है कि आप उनका जो स्पेल है वो खत्म कर दीजिए। गेंदबाजी अच्छी की थी, अगर वो एक गेंद को निकाल दी जाए जो छह रन पड़े थे, उसके अलावा गेंदबाजी अच्छी की है और दोनों राइट हैंड बैट्समैन है तो उनके लिए वो जो एंगल बनता है उसका फायदा उठाना चाहेंगे। सामने कैचिंग पोजीशन देखना चाहूंगा क्योंकि अमूमन लेफ्ट आर्म गेंदबाज, राइट हैंड बैट्समैन, तो सामने बिल्कुल एक सिली एक्स्ट्रा कवर या तो फिर सिली मिड विकेट, ये पोजीशन अमूमन होती है। लेकिन ये जो फील्डर थर्टी यार्ड सर्कल के अंदर तैनात है सभी अट्ठाईस मीटर की दूरी पे, चार फील्डर थर्टी यार्ड सर्कल के अंदर, third man, square leg, cover और पॉइंट।
फुलटॉस गेंद और फील्डर है मौजूद डीप में, कोई गलती नहीं की जी, विकेट के साथ नो बॉल। नो बॉल का इशारा अंपायर नईम रावत के द्वारा। जले ये नमक, can you believe it, catch गया था, फील्डर को ढूंढ निकाला था, लेकिन ये नो बॉल हो गई। नाखुश हो गए अपने आप से गेंदबाज। फ्री हिट। अगली मैच के लिए कप्तान जेनिथ वॉरियर और मराठा वॉरियर्स के कैप्टन आ जाएंगे टॉस के लिए प्लीज, और प्लेइंग इलेवन के साथ आएंगे दोनों कप्तान। Sir nice bowling, down the ground, fielder मौजूद, just short from the fielder और चौका देके जाएगी, देखना होगा, निकल जाएगा जाएगा जी नहीं, रुक गया, नहीं गेंद है अभी भी। प्रयास अच्छा था, ये प्रयास अच्छा लगा क्योंकि थोड़ी भले आगे गिर गई, कैच का मौका इतना था नहीं, हाफ चांस माना जाएगा, लेकिन चौका रोका है, निश्चित तौर से रन बचाए अपनी टीम के। थर्टी टू बत्तीस रन, तीसरा ओवर चल रहा है ये। अच्छी गेंदबाजी, सत्रह के ऊपर जतिन जादव, आज गेंदबाजी भी अच्छी की है उन्होंने। नौ के ऊपर केयूर वेजपरा खेल रहे हैं, अच्छे फॉर्म में है वो। ये फुल टॉस गेंद और उसको सही नसीहत देते हुए छक्का मिलेगा काउ कॉर्नर के ऊपर से। क्या बात है, फुल टॉस खराब गेंद, उसको सही नसीहत, छह रन की मदद से थर्टी एट रन। एक बड़ा शॉट इस, इस ओवर में दिखा है, ये ओवर महंगा हो रहा है। छह रन अब तक आ चुके हैं, सात रन इस ओवर में। अच्छी गेंदबाजी, बिल्कुल सीधे बल्ले से कॉपी बुक स्टाइल में शॉट को खेला, कवर की दिशा में फील्डर मौजूद। गेंदबाजी अगर आप ये करना चाहते हैं तो जो मैं बोला हूं एक कैचिंग पोजीशन होना चाहिए, क्योंकि यहां से थोड़ी देर हवा में गेंद रहेगी, लेकिन ये आगे गेंद थी, इसके लिए थोड़ी ऊपर गेंद डालनी पड़ती है। ऑफेंसिव फील्डिंग सजानी पड़ेगी। थर्टी एट रन, अड़तीस रन, तीसरा ओवर चल रहा है।
कनेक्शन इस बार हुआ नहीं, बड़ा शॉट खेलने का प्रयास जरूर था, गेंद की लाइन में भी आ गए थे लेकिन बल्ला थोड़ा जल्दी चल गया। म-, मराठा वॉरियर्स, ये आखिरी आपके लिए कॉल है, प्लीज मराठा वॉरियर्स टॉस के लिए आ जाएंगे प्लीज, ये आखिरी कॉल है आपके लिए। प्लेइंग इलेवन के साथ आएंगे। जी हाँ, चोटिल हुए हैं, वहां पे गेंद लगी है, दिक्कत में है गेंदबाज। जी हाँ, क्रैम्प वहां पे हाँ, हुए हैं, क्रैम्प का दिक्कत है वहां पे अभिषेक टंडेल को। तेज गेंदबाज को अमूमन ये लिगामेंट का प्रॉब्लम रहता है, खास करके लेफ्ट आर्म गेंदबाज को, तो चोटिल हुए हैं वहां पे। उम्मीद करेंगे चोट उतनी ज़्यादा गहरी नहीं होगी। टीम के लिए हाँ, उपयोगी गेंदबाज है, स्ट्राइक गेंदबाज है अपनी टीम के लिए।
Life time mobile bills free.
अच्छी गेंदबाजी, जो एंगल बनता है ना, जिसकी मैं बात कर रहा था कि लेफ्ट आर्म गेंदबाज राइट हैंड बैट्समैन के लिए जब बाहर की ओर गेंद डालता है ना तो उसका एंगल बनता है। ऐसा लगता है कि गेंद रडार में है लेकिन पड़ने के बाद कांटा बदल लेती है। ये अमूमन लेफ्ट आर्म का एंगल बन ही जाता है क्योंकि उनका जो हाथ का कर्व आता है ना वो बिल्कुल बाहर की ओर आता है। इस बार सीधा फील्डर के हाथ में, क्या बेहतरीन फील्डिंग।
दीपक, बेहतरीन फील्डिंग का प्रदर्शन कवर की दिशा में, क्या बात है, अच्छी शुरुआत मिली है। पहले तीन ओवर में जो प्लेटफॉर्म सेट करना था, जो एक अच्छे पहले तीन ओवर गुजरने चाहिए थे, वो गुजरे हैं अच्छे तरीके से नीरव इलेवन के लिए। जतिन तेईस के ऊपर खेल रहे हैं, दस गेंदों का सामना किया है उन्होंने। केयूर वेज पर एक सपोर्टिंग रोल अदा कर रहे, जो जैसा अमित थुमर ने अपनी टीम के लिए अदा किया था एक सपोर्टिंग रोल, और सामने विशाल पांचाल ने बहुत ही बढ़िया पारी खेली थी। तो बिल्कुल उसी प्रकार का सेटअप अब तक जो चल रहा है। शुरुआत बहुत ही बढ़िया दी है। पहला विकेट जल्दी गिरा था भाविन के रूप में, लेकिन उसके बाद साझेदारी हुई है। छह रन के ऊपर जहां पहला विकेट गिरा था, उसके बाद बत्तीस रनों की साझेदारी इन दोनों के बीच में हो चुकी है, और वो भी मात्र चौदह गेंदों के ऊपर, चौदह गेंदों में बत्तीस रनों की साझेदारी इन दोनों के बीच में, तो ये काफी प्रभाव डालेगी। ये साझेदारी अंत तक चलनी चाहिए। किसी एक बल्लेबाज को, दोनों में से किसी एक बल्लेबाज को अंत तक रहना होगा, क्योंकि उसके बाद उनके पास हेमंत भी है जो अच्छी बल्लेबाजी कर लेते हैं। ये शॉट अच्छा, ये शॉट कड़क है, middle of the bat connection हुआ है तो छह रन मिलेंगे पूरे। क्या बात है, छक्के के साथ शुरुआत की है इस ओवर में। स्वागत है आपका फैनिल, छह रन के साथ, चौवालीस रन, फोर्टी फोर, चौवालीस रन इस छह रन की मदद से पहले ही गेंद के ऊपर प्रहार किया केयूर वेजपरा ने। अच्छे फॉर्म में है, कल एक मैन ऑफ द मैच भी लिया था। छोटी गेंद है, बक्सेंगे नहीं, इस बार भी मिलेंगे पूरे छह रन। इस बार एरिया चुना लॉन्ग लेग वाला, पिछला मिड विकेट के ऊपर से, इस बार लॉन्ग लेग के ऊपर से लगातार दो गेंदों में दो छक्के और स्कोर पहुंच गया पचास रन। पचास रन यहाँ पे नीरव इलेवन के।
जैसे ही गेंदबाजी में परिवर्तन हुआ तो केयूर वेजपरा के खेलने के अंदाज में परिवर्तन हो गया। दो गेंदों के ऊपर दो बड़े छक्के मिड विकेट के ऊपर से, लॉन्ग लेग के ऊपर से, अब दबाव में गेंदबाज फैनिल। दो गेंदों के ऊपर दो छक्के, पचास रन बॉल के ऊपर, 53 रन चाहिए जीत के लिए। अब गेंदें बची है 28। ये भी अच्छा शॉट, लगातार तीन गेंदों के ऊपर तीन शॉट। क्या ये ओवर सबसे बड़ा होगा? क्या ये ओवर सबसे बड़ा होगा? क्योंकि छप्पन रन पहली तीन गेंदों के ऊपर तीन बड़े छक्के रहे थे केयूर। गेंदबाज के ओवर खत्म हुए, स्ट्राइक गेंदबाज के जैसे ओवर खत्म हुए और नए गेंदबाज को आड़े हाथ लिया है। ये लेंथ अच्छी है, back of length off stump के बाहर, थोड़ी राहत की सांस मिलेगी गेंदबाज को। बैक ऑफ लेंथ गेंदबाजी बढ़िया ऑप्शन है आपके लिए, क्योंकि पहली जो तीन गेंदें डाली बिल्कुल रडार में थी, हाफ वाली गेंदें थी, मात्र ताकत के साथ बल्ला चलाना था, तो वो बेहतरीन तरीके से वो आ, काम किया है केयूर वेजपरा ने। स्कोर 57 57। ये शॉट इस बार क्रॉस बैटेड खेला है, फील्डर मौजूद स्क्वायर लेग पे, वन बाउंस सीधा उनके हाथ में। पहले दो, पहले तीन गेंदों में तीन छक्के, उसके बाद दो सिंगल, 20 रन इस ओवर में आ चुके हैं और स्कोर बढ़ता हुआ 58 रन। इस ओवर की आखिरी गेंद होगी, अच्छी तरीके से खत्म करने की मंशा होगी केयूर की, लेकिन सोच अच्छी लगी जतिन की, क्योंकि जानते केयूर अब बढ़िया फॉर्म में लग रहे, तो उनको स्ट्राइक दे दी आखिरी गेंद के ऊपर। इस ओवर इस गेंद के ऊपर बड़ा शॉट चाहेंगे नीरव इलेवन। शॉट अच्छा है, हवा में है, फील्डर स्क्वायर लेग पे मौजूद है और देखना होगा कोई गलती नहीं की, बड़ी मछली को जाल में फंसाया है फैनिल ने आखिर अपनी गेंद के ऊपर। 20 रन आए थे, लेकिन वापसी की आखिरी गेंद के ऊपर मनसा प्रयास वही थी कि स्क्वायर लेग के ऊपर से छक्का जड़े, लेकिन इस बार बीच में फील्डर खड़ा था, ज्यादा हवा में ऊपर चली गई, जो एलोवेशन मिलना चाहिए प्राप्त हुआ नहीं, मात्र ऊंचाई प्राप्त की। अट्ठावन के ऊपर दूसरा विकेट गिरा। ये बावन रनों की साझेदारी इन दोनों के बीच में तोड़ी है फैनिल टंडेल ने। अट्ठावन के ऊपर दूसरा विकेट।
Another hard hitter batsman comes out to the middle, Hemant Patel. उनके आने की वजह क्या है? केयूर वेजपरा को अभी अभी भेजा है फैनिल टंडेल ने। काफी बड़ा ओवर था वो, तीन छक्के दो सिंगल बीस रन आ चुके थे और आखिरी गेंद के ऊपर भी वही प्रयास किया था, स्क्वायर लेग के ऊपर से छक्का जड़ना चाहते थे, लेकिन गलती ये हो गई कि थोड़ा ऊपरी किनारा लगा, उसकी वजह से गेंद ज्यादा हवा में चली गई, ऊंचाई प्राप्त हुई, लंबाई प्राप्त हुई नहीं। विशाल आज बल्लेबाजी बहुत ही बढ़िया की है, बासठ रनों की पारी खेली थी अपनी टीम के लिए और आज ये टूर्नामेंट का मेरे ख्याल से दूसरी सबसे बढ़िया साझेदारी थी ये 52 रनों की। उससे पहले इसी मैच में पहली पारी में हमने चॉकलेट वॉरियर्स की ओर से देखा था अमित ठुमर और विशाल पांचाल के बीच में 90 रनों की साझेदारी। वाइड के साथ शुरुआत की है विशाल ने। हेमंत ये भी क्रूशल प्लेयर रहेंगे, इनकी विकेट भी काफी प्राइज विकेट मानी जाती है क्योंकि कल भी बेहतरीन कुछ पारी खेली थी उन्होंने। जो दूसरा मैच नीरव इलेवन का हुआ था वहां पे बहुत ही बढ़िया बत्तीस रनों का जो कंट्रीब्यूशन उन्होंने दिया था, तो वो भी फॉर्म में है, अच्छे लय में है। पहला हाफ अच्छा रहा है, 59 रन नीरव इलेवन के लिए। ये बैकफुट पे गए और क्रॉस बैटेड फ्लैट छक्का स्क्वायर लेग के ऊपर से फील्डर दर्शक बन के रह गए। 65 रन पहली गेंद के ऊपर छक्का, क्योंकि पहली वाइड आई थी।
बेहतरीन वो शॉट था, बैकफुट पे गए, छोटी गेंद नहीं थी ये, गुडलेंथ के ऊपर टप्पा खाई थी और ऊपर गेंदबाजी की थी, लेकिन क्रॉस बैटेड शॉट अपने आप को पोजीशन में लाए, हॉरिजॉन्टल बल्ले के साथ connection, middle of the bat, क्या साउंड आया था। स्क्वायर लेग के ऊपर से छक्का, 65, ऑफ स्टंप के बाहर जाने दिया, let for the wicket keeper. अच्छी वापसी ऑफ स्टंप के बाहर, ये लाइन और लेंथ अच्छी है। ऑफ स्टंप के बाहर बल्लेबाज से थोड़ा दूर रखिए, क्योंकि वहां से बल्लेबाज को ज्यादा प्रयास करना पड़ता है, एक्सटेंशन जो देना पड़ता है वो थोड़ा और ज्यादा देना पड़ेगा ऑफ स्टंप के बाहर। 65, पैंसठ रन। हेमंत छह के ऊपर अपना खाता खोला है छह रन के साथ उन्होंने। ये इनसाइड आउट शॉट कवर के ऊपर से, गैप है वहां पे, लेकिन फील्डर भी मौजूद था, वो बैकवर्ड पॉइंट के स्वीपर पॉइंट के ऊपर खड़ा था। एक रन ही मात्र प्राप्त होगा। 66, छियासठ रन। पहला हाफ अगर बात करें ना तो 62 रन बने थे चॉकलेट वॉरियर्स के, उसके कंपैरिजन में नीरव इलेवन का अट्ठावन रन, तो स्कोर कंपैरिजन अच्छा चल रहा है। फर्क मात्र दो विकेट का था, जहां चॉकलेट वॉरियर्स के कोई विकेट नहीं थे, यहां पे नीरव के दो विकेट गिर गए, लेकिन स्कोर कंपैरिजन बिल्कुल अच्छी तरीके से साथ साथ चल रही है दोनों टीमें। <clears throat> बड़ा शॉट खेलने का प्रयास था, बॉटम एज लगा बल्ले का, फील्डर मौजूद वहां पे डीप में लॉन्ग ऑन की दिशा में, एक ही रन होगा। अच्छी वापसी, एक शॉट आया, बड़ा छक्का पहली गेंद के ऊपर, पहली वाइड आई थी, उसके बाद छक्का आया था, उसके बाद वापसी की है, ऑफ स्टंप के बाहर की लाइन रखी है, तो ये सही सोच, बढ़िया वापसी, बढ़िया क्रिकेट। सड़सठ रन। हवा में है इस बार, बैठ के खेलने का प्रयास, फील्डर मौजूद, दर्शक बनके रह गए उसी दिशा में, दो छक्के हेमंत के द्वारा, क्या बात है। 73 रन। खतरनाक पारी फायर पे, जी हाँ, हेमंत पटेल नावन फायर, चार गेंदे तेरह रन दो छक्के शामिल।
अच्छी गेंदबाजी, क्या बात है, हवा में थोड़ी देर रखा था ऑफ स्टंप के बाहर, सीधे बल्ले से टेस्ट मैच वाली स्टाइल में खेलने का प्रयास, लेकिन बीट हुए, कोई नुकसान नहीं हुआ। 73 दो विकेट के नुकसान पे पांच ओवर की समाप्ति हो चुकी है। जीतने के लिए 18 गेंदों में 30 रन चाहिए, तीन ओवर में जीतने के लिए 30 रन चाहिए, 10 रन प्रति ओवर यहां पे चाहिए।
फ्लावर नहीं।
दोनों टीमें बहुत ही तगड़ी है जी हाँ, बल्लेबाजी भी दोनों टीम के पास बहुत ही बढ़िया है। टारगेट 103 का इतना बड़ा खड़ा किया था, लेकिन दो तीन जो ऐसे बल्लेबाज है ना नीरव इलेवन की टीम में, केयूर है, जतीन है, हेमंत है, कैनिल है, बहुत ही बढ़िया अपनी टीम को कंट्रीब्यूशन करते हैं। और यहाँ पे हेमंत जो उम्मीद थी टीम को उनसे वही काम कर रहे हैं, प्राइज विकेट है उनका।
ગૌરવ નાવલે આવ્યો હે બોલિંગ.
गौरव नावले गेंदबाजी के ऊपर अब। विशाल पांचाल का पहला और महंगा रहा 15 रन। उसके अलावा फैनिल उनका भी महंगा हो रहा था, एक ओवर में 20 रन दिए थे। अब गेंदबाजी में परिवर्तन, 30 रन चाहिए 18 गेंदों में, उल्टी गिनती अब शुरू हो गई है। 73 रन बॉल के ऊपर, ऑफ स्टंप के बाहर सीधे बल्ले से कॉपी बुक स्टाइल में कवर की दिशा में ये शॉट देख के मजा आया। चौका भले नहीं आया लेकिन शॉट मुझे ये पसंद आया। जब भी Tennis cricket में ऐसे कोई कॉपी बुक स्टाइल में लेदर बॉल वाला शॉट खेलता है ना तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है। ट्रेडिशनल क्रिकेटिंग शॉट है ये। ऑफ स्टंप के बाहर सीधे बल्ले से कवर की दिशा में गैप में गेंद को डालना एक अच्छा दृश्य नजर आता है वो। 74, चौहत्तर रन, चौहत्तर रन, 17 गेंदों में 29 रन चाहिए अब। हेमंत स्ट्राइक के ऊपर, राउंड विकेट अब आएंगे गेंदबाज गौरव नावले।
किनारा लगा है, अगर स्लिप होता ना तो ये गेंद कैरी कर गई थी, लेकिन वहां पे शॉर्ट थर्डमैन मौजूद था। अच्छी तेज गति से पड़ने के बाद निकली थी ऑफ स्टंप के बाहर, पड़ने के बाद थोड़ी एंगल बना था, उसकी वजह से ये किनारा लगा। कवर की दिशा में खेलने का प्रयास था लेकिन बच गए वहां पे। अगर स्लिप मौजूद होता ना तो बॉल के ऊपर तीसरा विकेट लिख जाता, लेकिन शॉर्ट थर्डमैन है। No slip in place because there is a third man behind the wicket keeper. 75, अच्छी गेंदबाजी। ये शॉट क्रॉस बैटेड खेला है, गैप है वहां पे, क्या शॉट मारा बेहतरीन, काउ कॉर्नर और लॉन्ग ऑन के बीच में से लॉन्ग ऑन बिल्कुल सीधा खड़ा था, उसकी वजह गेंदबाजी में अच्छा दिन रहा है, बल्लेबाजी भी बढ़िया कर रहे हैं, तीस के ऊपर पहुंच गए। ये शॉट अच्छा है, कवर की दिशा में फील्डर वहां पे मौजूद, लेकिन मात्र दर्शक बन के रह गए। लगातार दो गेंदों के ऊपर दो चक्के। There is a two consecutive boundary, first onto the long on and after extra cover area, and now the score 83, loss of two wicket. 20 run चाहिए।
ये गोली सोडावे।
दो गेंदों के बाद दो चौके, अब दबाव में गेंदबाज। 20 रन चाहिए अब जीतने के लिए 14 गेंदों में। किनारा लगा, विकेट कीपर के ऊपर से गेंद चली गई, पीछे फील्डर मौजूद था। इस ओवर में दो मर्तबा ऐसा हुआ है कि जहां किनारा लगा, पहले स्लिप में गई थी, इस बार विकेट कीपर के ऊपर से। गति है इनके पास, ये डैक हिट करते हैं, गुड लेंथ के एरिया को वो टारगेट करते हैं, वहां से वो गति प्रदान करते हैं। 83 रन, 20 रन अभी भी चाहिए 13 गेंदों में। ऑफ स्टंप के बाहर पॉइंट की दिशा में दीपक वहां पे मौजूद थे, सीधा उनके हाथ में ये गेंद थी, लेकिन अमूमन ये कैच उतना आसान नहीं होता। अच्छे फील्डर है वैसे तो, डाइविंग एफर्ट किया था लेकिन हाथ में से गेंद छिटक गई। अब 12 गेंदों में 19 रन चाहिए जीतने के लिए।
ढाबे की दही कचौरी बहुत पसंद है।
और छह ओवर के बाद अब बारह गेंदों का खेल बचा है, उन्नीस रन जीतने के लिए चाहिए। विशाल पांचाल पहले ओवर में पंद्रह रन दिए थे, डेथ ओवर में गेंदबाजी का भार संभाला है, कप्तान ने उनको भूमिका दी है रन बचाने की। पहली गेंद के ऊपर सीधा बिल्कुल ये फ्लिक शॉट बढ़िया था, क्या बात है, तीर जैसा सीधा शॉट के लॉन्ग ऑन लॉन्ग ऑफ का फील्डर भी देखते रह गया। क्या बात है, तारीफ होगी शॉट की। पंद्रह रन चाहिए अब ग्यारह गेंदों में। अच्छी गेंदबाजी, लेफ्ट हैंड गेंदबाज, बैक ऑफ लाइन गेंदबाजी, ऑफ स्टंप के बाहर, स्टंप के ऊपर से गेंद निकल गई, पड़ने के बाद बाहर निकली। खेलना चाहते थे लॉन्ग ऑन की दिशा में जतिन, उनचालीस के ऊपर खेल रहे, उन्नीस गेंदों का सामना किया है, तीन छक्के तीन चौके शामिल है, अट्ठासी रन, दस गेंदों में पंद्रह रन चाहिए। फुलटॉस गेंद, मौका था वहां पे बड़े स्कोर बनाने का, लेकिन चुक गए। ये फुलटॉस गेंद थी, ऑफ स्टंप के बाहर थी और लो फुलटॉस थी, अमूमन आसान नहीं होता। हमें यहां से लगता है कि ये फुलटॉस गेंद थी, लेकिन ये लो फुलटॉस खास करके जब ऑफ स्टंप के बाहर होना तो उतना आसान नहीं होता है। मैं अमूमन एबीडी विराट कोहली को इस शॉट को ज्यादातर खेलते देख रहा हूं, क्योंकि कैरन पोलार्ड के इसके ऊपर अनसक्सेसफुल होते हैं, लो फुलटॉस ऑफ स्टंप के बाहर विकेट देते हैं वो भी, तो ये आसान नहीं थी गेंद। वैसे वाइड होगी, निश्चित तौर से वाइड होगी, ऑफ स्टंप के काफी बाहर, तो ये होना नहीं चाहिए। अतिरिक्त गेंदें डालेंगे, वापस आपको डालनी पड़ेगी इस गेंद को। नवासी रन, चौदह रन चाहिए नौ गेंदों के ऊपर, नौ गेंदें बाकी है, जीतने के लिए चौदह रन रिक्वायर है। ये तीन गेंदें बहुत ही महत्वपूर्ण, ये तीन गेंदें इंपॉर्टेंट होगी, तय करेगी कि आखिरी ओवर में खेल जाएगा या नहीं, या तो जाएगा तो कितने रन आएंगे। अच्छी गेंदबाजी, क्या बात है, बल्लेबाज से दूर रखने का प्रयास। सेट बल्लेबाज को आपने खामोश रखा है, मतलब आपकी गेंदबाजी अच्छी है, क्योंकि जतिन अच्छे फॉर्म में है, थर्टी नाइन के ऊपर खेल रहे हैं, कॉन्फिडेंस बहुत ही बढ़िया है, सेट हो चुके हैं और उस बल्लेबाज को आपने खामोश रखा है तो गेंदबाजी अच्छी की है। डेथ ओवर में क्या गेंदबाजी होनी चाहिए ये इस गेंदबाज को मालूम है। चौदह रन चाहिए अब आठ गेंदों में।
अच्छी गेंदबाजी, क्या बात है, बेहतरीन लाइन और लेंथ। जो कल भी मैं बात कर रहा था ना, यही बात कर रहा था कि ऑफ स्टंप के बाहर रखिए, बल्लेबाज से दूर रखिए, क्योंकि वहां से जो बल्ले का एक्सटेंशन आएगा ना तो पावर कम होगा। पावर कब आता है? जब बैकफुट पे जाएंगे, लाइन में आएंगे तो ताकत आएगी ना। ऑफ स्टंप से बाहर रखेंगे तो वहां से ताकत कम होती है। अगर आप सीधे बल्ले से नजाकत जानते हैं ना तो शॉट लगा पाएंगे। सफल करना पड़ेगा, मौका लेना पड़ेगा। आखिरी गेंद है इस ओवर की, चौदह रन चाहिए सात गेंदों में। इस बार एक्सटेंशन मिला, जो मैंने कहा ना ताकत कम होती है और कैच का प्रयास, लेकिन एफर्ट पूरा, कमिटमेंट के पूरे नंबर मिलेंगे। जी हाँ, निश्चित तौर से चौका बचाया है। निश्चित तौर, वैसे फील्डर पीछे आ गए थे लेकिन फिर भी ये एफर्ट मान गए। बढ़िया फील्डिंग का प्रदर्शन। और अब चाहिए तेरह रन छह गेंदों में। ये मैच, जी हाँ, तेरह रन चाहिए छह गेंदों में जीतने के लिए। पिछला ओवर क्या गेंदबाजी की है विशाल पांचाल। पहला ओवर जहां पंद्रह रन उन्होंने खर्च किए थे, आखिरी ओवर में जो उन्होंने डाला मात्र छह रन दिए। गौरव नावले के ऊपर अब जिम्मेवारी तेरह रन बचाने की, और हेमंत नॉन स्ट्राइक एंड के ऊपर, जतिन स्ट्राइक के ऊपर है। तेईस गेंदों का सामना करके चालीस, पूरी जिम्मेवारी होगी इन दोनों बल्लेबाजों के ऊपर। ये छह गेंदों का खेल बाकी है, बाकी है। सबकी धड़कनें तेज, निगाहें होगी गेंदबाज के ऊपर। फुलटॉस गेंद थी ऑफ स्टंप के बाहर, आसान नहीं होता, रनआउट का मौका। ये दबाव, ये दबाव है आखिरी ओवर में जो तेरह रन चाहिए ना, लेकिन स्ट्राइक पे लाना चाहते थे हेमंत को, इसी वजह से अपनी वो विकेट जो थी उसको कॉम्प्रोमाइज किया है उन्होंने। अब पांच गेंदों में तेरह रन चाहिए। डीजे।
चाहिए अभी भी पांच गेंदों में। पिछले ओवर में वापसी करवाई विशाल ने, अब इस पहली गेंद के ऊपर रनआउट के रूप में, लेकिन अच्छी बात कि स्ट्राइक के ऊपर हेमंत है। छह गेंदे चौदह रन। कैनिल टंडे अगले नए बल्लेबाज। नजरें है अब हेमंत के ऊपर, पूरी जिम्मेवारी उनके ऊपर टीम की, पूरा दारोमदार कप्तान का उनके ऊपर, खुद कप्तान हेमंत। फुलटॉस गेंद लेकिन फायदा उठा नहीं पाए। फील्डर डीप में मौजूद, दूसरा रन लेना चाहेंगे, थ्रो अगर अच्छा होगा, अच्छी सोच, मना किया हेमंत ने। कैनिल को जिम्मेवारी दी है चार गेंदों में बारह रन बनाने की। चार गेंदे बारह run. It's a nail biting finish. Who will be hold this now. जो भी ये पेशेंस का खेल है, यहाँ पे आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, धैर्य। ये सिचुएशन सब तय करती है कि आप में धैर्य कितना है। केन विलियमसन वाला खेल खेलना पड़ता है, वो धैर्य रखना पड़ता है। पूरे वर्ल्ड क्रिकेट में मात्र वो एक बल्लेबाज है जो पूरे पेशेंस के साथ खेलता है। 91 ऑफ स्टंप के बाहर इनसाइड आउट शॉट, फील्डर से दूर है, दूसरा रन लेने का मौका मिलेगा नहीं, फिर मिसफील्ड हुई लेकिन चांस लिया नहीं। अब मात्र चाहिए तीन गेंदे बची है और ग्यारह रन चाहिए। तीन गेंदे ग्यारह रन, ये ये दो गेंदे में, ये दो, ये जो तीन गेंदे बाकी ने, ये गेंद काफी इंपॉर्टेंट है, इसमें बड़ा शॉट खेलना पड़ेगा, इसके ऊपर बड़ा शॉट हेमंत को खेलना पड़ेगा। कप्तान है, जिम्मेवारी खत्म करनी होगी अपनी टीम के लिए। नाइस बॉलिंग, क्या बात है, वाइड इस यॉर्कर, कोई मौका नहीं। अब दो गेंदों के ऊपर दो बड़े शॉट, अगर कोई भी गलत गेंद डालते नहीं है तो, तो दो गेंदें बची है, ग्यारह रन चाहिए। ये मस्ट विन मुकाबला था, हारने वाली टीम को मौका मिलेगा, लेकिन डायरेक्ट फाइनल में जाना अपने आप में एक बड़ी बात होती है। अब ये दो गेंदे का खेल बचा है, 94 गेंदें हो चुकी है और नजरें है इस दो गेंदों के ऊपर। अभी भी तय नहीं हुआ कि कौन आएगा। ये क्रिकेट का मजा। फुल टॉस गेंद सामने की ओर खेला है और कैच आउट। अच्छी सोच और अच्छी क्रिकेट, अच्छी गेंदबाजी, ऑफ स्टंप के बाहर फुल टॉस गेंद, जो लो फुल टॉस, कैरन पोलार्ड इस शॉट को नहीं उड़ा सकते क्योंकि ये आसान नहीं होता इस गेंद को उड़ाना। एक गेंद 11 रन, कोई भी गलत गेंद नहीं डालते तो मैच खत्म हो चुका है। एक लीगल डिलीवरी, मैच खत्म। आखिरी गेंद के ऊपर भी एक रन नहीं मिलेगा और 10 रन से इस मैच को जीत लिया है। क्या बात है, दोनों टीमों में आखिरी दो ओवर में वापसी की, लेकिन जो चॉकलेट वॉरियर्स के गेंदबाजों ने वापसी की ना, वो काबिले तारीफ थी, मान गए। तीन ओवर में जहां 30 रन चाहिए थे, मात्र बीस ही रन दिए और 10 रन से इस मैच को जीत लिया है। मानना पड़ेगा बढ़िया गेंदबाजी प्रदर्शन, खास करके विशाल जिन्होंने सातवें ओवर में मात्र 6 रन दिए और गौरव मावले जो बचाने थे 13 रन, उन, उन्होंने मात्र 3 रन दिए। ये गेंदबाजी कम गेंदबाजों से देखने को मिलती है क्योंकि ये दबाव भरी सिचुएशन थी, ये दबावपूर्ण ये मैच था, क्वालिफायर पहला था, ये कोई लीग मैच नहीं था। इस मैच में, बड़े मैच में जो बड़ा खिलाड़ी परफॉर्मेंस करता है ना, वो अपना नाम रोशन करता है। तो ये किसने किया है? विशाल पांचाल, जो 62 रनों की पारी खेली और गेंदबाजी में जब आए ना तो क्रूशल ओवर डाला था, उसमें 6 रन ही मात्र दिए थे। एक विकेट गौरव मावले ने लिया आखिरी ओवर में और वो इंपॉर्टेंट विकेट हेमल को चलता किया, हेमंत को। अभिषेक टंडेल उनको एक विकेट प्राप्त हुआ और फैनिल टंडेल उनको भी एक विकेट मिला। तो इस प्रकार से चॉकलेट वॉरियर्स ने इस मैच को 10 रन से जीता है। Many congratulations to captain of Chocolate Warriors and all the unit of team.
ये पहला क्वालिफायर जो हुआ बहुत ही कसमकस भरा दबावपूर्ण ये मैच था और उस दबावपूर्ण मैच में उभर के आए जो मैन ऑफ द मैच जो खिताब हासिल करेंगे वो है विशाल पांचाल। बासठ रनों की पारी खेली, बेहतरीन पारी, उनकी बदौलत 102 रन बॉल के ऊपर जड़े। उसके बाद गेंदबाजी में इंपॉर्टेंट ओवर डाला, छह रन मात्र उस ओवर में दिए और मैन ऑफ द मैच के खिताब के लिए विशाल पांचाल आएंगे कमेंट्री बॉक्स के पास। यहाँ पे प्रशांत, प्रशांत भाई कंसारा, उनके द्वारा मैन ऑफ द मैच की ट्रॉफी दी जाएगी। विशाल पांचाल यहाँ पे आएंगे, अपनी मैन ऑफ द मैच की ट्रॉफी हासिल करेंगे।
મેક્સવેલ જલ્દી આવજે હે ભાઈ, ટાઈમ નથી. ફટાફટ ફોટા પછી પડાવજે મેક્સવેલ.
क्रिक हीरोज में उसका नाम नहीं है जो टीम सबमिट करवाई इसमें। और, अ, seven star pre-, अ, ग्रुप प्रेजेंटेड सेवन स्टार कप तीसरा दिन आज का महामुकाबला, ये सुपर संडे ब्लॉकबस्टर संडे, पहला मुकाबला जो हमें उम्मीद थी ना कि कैसा संडे होगा, धमाकेदार संडे होगा जी कोथमड़ी के पूजन ग्राउंड के ऊपर। पहला मुकाबला मजा आ गया, नेल बाइटिंग फिनिश हुआ। और, अ, इस टूर्नामेंट के जो सफल बनाया है ना, जो स्पॉन्सर, उनको हम याद करेंगे। जोसेफ लुइस जेनिथ कंसल्टेंसी के वो ऑनर टी शर्ट के स्पॉन्सर है। अमित ठुम्मर, अमित ठुम्मर जो चॉकलेट वॉरियर्स के लिए खेलते हैं, सलामी बल्लेबाज है। चॉकलेट होम्स के ऑनर ट्रॉफी के वो स्पॉन्सर। नीरव पटेल, नीरव स्पोर्ट्स के ऑनर, फैंटेसी प्रेडिक्शन और, अ, क्रिकेट एनालिसिस।
प्रशांत कंसारा हमारे बीच मौजूद है, मैन ऑफ द मैच देंगे इस क्वालिफायर पहला जो खेला गया, चॉकलेट वॉरियर्स ने जिसे जीता है, और उस जीत में जो सबसे बड़ा योगदान रहा ना, जो कंट्रीब्यूशन सबसे बड़ा, वो विशाल पांचाल का मैक्सवेल के नाम से जाने जाते हैं। 62 बासठ रनों की पारी खेली और बहुत ही बढ़िया। प्रशांत कंसारा, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आप आए यहाँ पे। मैन ऑफ द मैच की ट्रॉफी उनके द्वारा दी जा रही है। Vishal Panchal, many congratulations and best of luck for the next match. जो स्पॉन्सर की हम बात कर रहे थे, राकेश राठौड़, आरके कंस्ट्रक्शन के ऑनर, जो ये निविया हैवी बॉल इस टूर्नामेंट में खेला जा रहा है उसके sponsor. Dhaval Patel, GTPL broadband, new internet connection, YouTube का जो प्रसारण, उनमें इंटरनेट की सेवा उनके द्वारा। Harsh telecom, Alkadri chicken, Sandeep electronics, Vraj jeweller. और इस पूरे टूर्नामेंट में जो पानी की सुविधा जिनके द्वारा दी गई है, जो उनके स्पॉन्सर है, जय अम्बे वाटर सप्लायर, धन्यवाद उनका। जल जीवन है, जी हाँ, तो वो जरूरी है। उनके स्पॉन्सर जय अम्बे वाटर सप्लायर। ट्वेल्थ में आ जाएंगे पहले जेनिथ वॉरियर्स और मराठा वॉरियर्स, उनके ट्वेल्थ मैन पहले आ जाएंगे, उसके बाद मैच शुरू होगा। एलिमिनेटर मुकाबला, ये मुकाबला सबसे इंपॉर्टेंट इस प्लेऑफ का, क्योंकि जो टीम हारेगी वो बाहर जाएगी। एलिमिनेटर ये मुकाबला, क्योंकि जो टीम हारेगी ना वो टूर्नामेंट से बाहर का रास्ता पकड़ेगी। तो दोनों के लिए मस्ट विन कंडीशन है, जीतना दोनों के लिए जरूरी है। जो सबसे बढ़िया अपना क्रिकेट खेल जाएगा ना वो क्वालिफायर टू में जाएगा। मराठा वॉरियर्स का ट्वेल्थ मैन।
સ્ટ્રાઇક પર કોણ છે?
जो टॉस की अगर हम बात करेंगे एलिमिनेटर की, तो Zenith Warriors won the toss and they have decided to fielding first as we expected. जैसे हमने सोचा था कि फील्डिंग ही पसंद करेंगे,
તને પાક્કું ખબર છે ને?
और उन्होंने आमंत्रित किया है मराठा वॉरियर्स को। दो सलामी बल्लेबाज मराठा वॉरियर्स के पहुंच चुके हैं।
ભાઈ બોલર નયન પટેલ,
ओपनर कौन है? ओपनिंग भाई मराठा वॉरियर्स के ओपनर कौन है?
સંદીપ પુરોહિત ને શિવચરણ.
Sandeep Shivcharan strike non strike. Sandeep left hand batsman Nayan के सामने स्ट्राइक के ऊपर रहेंगे, पारी की शुरुआत करेंगे मराठा वॉरियर्स के लिए। ये दो वॉरियर्स के बीच में एलिमिनेटर, पहला एक वॉरियर जो फाइनल में पहुंच चुका है।
ऑफ स्टंप के बाहर है, स्लैश किया है काफी तेज गति से, नई गेंद है तो भी फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि गति उतनी थी कि चौका मिल ही जाएगा। कड़क शॉट खेला, चौके के साथ अपना खाता खोला, टीम का भी खाता खोला। What a way to start of the eliminator. Sandeep के बल्ले से slash very hard in front of the cover area, there is a room outside the off stump and दोनों हाथों से मौके को कबूला। चौका बटोरा पहली गेंद के ऊपर और बढ़िया शुरुआत। शुरुआत अच्छी मिलती है ना तो कॉन्फिडेंस बहुत ही अच्छा बढ़ जाता है, लेकिन ये नयन अच्छे गेंदबाज है, वापसी करना जानते हैं। पॉइंट के ऊपर से इनसाइड आउट शॉट खेला, चौके के लिए गेंद जा रही है, देखना होगा रुकेगी जी नहीं, नहीं रुकेगी। आउटफील्ड अच्छा है जी हाँ, गैप में गिरेगी ना तो चौके के लिए रुकेगी नहीं। रेस इस बार वापस गेंद जीत गई। फील्डर मौजूद था वहां पे लेकिन उसके ऊपर से गेंद निकल गई, थोड़ी देर हवा में रही थी, ऑन the top ये शॉट खेला था। आठ रन दबाव में अब गेंदबाज नयन, लेफ्ट हैंड बल्लेबाज, उनको राउंड विकेट गेंदबाजी कर रहे थे, उनके पाले में गेंद जा रही है। शायद एंगल चेंज करना चाहिए मेरे ख्याल से। इस बार रिवर्स स्वीप अटेम्प्ट करने का प्रयास, कनेक्शन हुआ नहीं, लेकिन देखना होगा बाई के रूप में मिलेंगे या नहीं। जी हाँ, बाई का इशारा अंपायर के द्वारा, वहां पे कुछ लगा नहीं था किनारा। नौ रन इस सिंगल की मदद से स्ट्राइक रोटेट करेंगे और ये अच्छी सोच। शिवचरण अब स्ट्राइक के ऊपर सलामी बल्लेबाज के तौर पे। संदीप पुरोहित तीन गेंदों में आठ रन के ऊपर दो बेहतरीन शॉट खेले हैं। और वैसे भी जो लेफ्ट हैंड बल्लेबाज होता है ना, उनका ये इनसाइड वाला, इनसाइड आउट शॉट वाला जो स्ट्रांग होता है जोन, वो स्ट्रांग होता है। यहाँ पे अच्छा खेलते हैं वो। फाइन लेग को अब थोड़ा बिल्कुल सीधा शॉर्ट फाइन लेग खड़ा कर दिया है, जो काफी स्क्वायर खड़ा था, पीछे शॉर्ट थर्डमैन है।
स्लैश किया है, कट किया है वहां पे, फील्डर उसके पीछे भाग रहे हैं लेकिन रोक लिया है। निश्चित तौर से दो रन बचाए अपनी टीम के। कपल ऑफ रन्स के साथ अपना खाता खोला शिवचरण ने। ऑफ स्टंप के ऑफ स्टंप के बाहर गेंद जा रही थी, कट किया धीमी गति से, नजाकत दिखाई। दोनों बल्लेबाजों ने जो शॉट खेले हैं ना अभी तक, सभी शॉट में नजाकत दिखी है। पहली एक शॉट जो खेली थी ना चौका, वहां पे ताकत दिखाई थी। शिवचरण अपना खाता खोलते हुए। अब फाइन लेग जो खड़ा है वो शॉर्ट थर्डमैन के रूप में खड़ा हो गया है और तुषार व्यास गली में खड़े हैं। पीछे शॉर्ट लॉन्ग लेग खड़ा है, deep mid wicket boundary line के ऊपर, लॉन्ग ऑन बाउंड्री लाइन के ऊपर और एक मिड ऑन, ये लेग साइड की फील्डिंग, कवर एक्स्ट्रा कवर है, पॉइंट है। ये शॉट हवा में है, फील्डर के ऊपर से खेल दिया है, चौका मिल जाएगा। One bounce two bounce straight into the fence, बेहतरीन शॉट, पंद्रह रन। चल रहा है तो मात्र आपको थर्टी यार्ड सर्कल को क्रॉस करना है, क्योंकि आउटफील्ड तो तेज है तो चौका तो मिल जाएगा। ये शॉट अच्छा था, ऑन द टॉप ये शॉट खेला था, ओवर द टॉप. चौके की मदद से पंद्रह रन, महंगी शुरुआत एलिमिनेटर की नयन के द्वारा। कल वैसे तो अच्छी गेंदबाजी की थी, लेकिन यहाँ पे बड़े बड़े टारगेट भी चेस होते हैं। पंद्रह रन, रिवर्स अटेम्प्ट किया है, फील्डर मौजूद है कवर की दिशा में, एक ही रन प्राप्त होगा, एक ही रन मात्र प्राप्त होगा। आकाश मौजूद थे वहां पे। सोलह रन पहले ओवर की समाप्ति पे मराठा वॉरियर्स का स्कोर है सोलह रन, सात रन पे शिवचरण, संदीप पुरोहित वो आठ के ऊपर खेल रहे हैं। छक्का कोई भी नहीं आया, लेकिन बॉल के ऊपर सोलह रन जड़ चुके हैं, क्योंकि चौके आए थे ना तीन पहले ओवर में।
After completing first over 16 run on the board without loss. Chirag Patel will start the proceeding in the bowling attack from the far end. पहला ओवर महंगा रहा, उसका खामियाजा यहाँ पे वो कवर करना चाहेंगे, वो भुगतान यहाँ पे वो कवर करना चाहेंगे जो पहले ओवर में नुकसान हुआ है। अच्छा शॉट ये, बिल्कुल डाउन द ग्राउंड शॉट, सामने फील्डर मौजूद कवर की दिशा में। फील्डर वैसे लॉन्ग ऑफ के ऊपर खड़ा था, कवर की दिशा में जाके उस शॉट को रोका। एक रन वहां आसानी से प्राप्त किया। लेफ्ट हैंड और राइट हैंड का कॉम्बिनेशन मौजूद है तो फील्डिंग में तब्दीलियां होगी। कप-, कप्तान के लिए परेशानी का सबक रहता है ये कि जब दो अलग किस्म के बल्लेबाज खेल रहे होते हैं और लगातार बल्लेबाज गेंदबाज को भी एंगल चेंज करना पड़ता है, इसीलिए तो ये एक अच्छा फॉर्मूला माना जाता है क्रिकेट में कि लेफ्ट हैंड और राइट हैंड बल्लेबाज राहुल द्रविड़ फॉलो करते हैं, जो भी मैंने देखा है वो। जब शिखर धवन आउट होते हैं तो वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास करते हैं कि ऋषभ पंत को भेजे, कोई लेफ्ट हैंड बल्लेबाज को भेजे। ये अच्छे फॉर्मूला है ये। इसी फॉर्मूला के तहत उन्होंने अंडर 19 वर्ल्ड कप भी जीताया था 2018 में। अच्छी गेंद ऑफ स्टंप के बाहर कट करना चाहते लेकिन गति कम थी। इस शॉट के ऊपर अगर आपको स्लैश करना है तो थोड़ी गति चाहिए, क्योंकि गति होगी तो किनारा लगेगा ना तो भी पीछे से गेंद निकल जाएगी। लेकिन अच्छी गेंदबाजी, अच्छी वापसी इस ओवर में चिराग के द्वारा। ये ऑफ स्टंप के बाहर बॉटम एज लगा है, ये शॉट देखिए आप, बॉटम एज लगा, ताकत इतनी थी ना बॉटम एज में कि छक्का दे गए, 23 रन। खिलाड़ी होते हैं ना वेस्ट इंडीज के, वही प्रयास करते हैं कि बॉटम एज लिया जाए, इसीलिए वो टॉप हैंड बल्लेबाजी करते हैं। सीधा शॉट ये बिल्कुल डाउन द ग्राउंड, क्योंकि बॉटम एज से ना ताकत आती है, क्योंकि बॉटम हैंड जितना स्ट्रांग होता है उतना फोर आर्म नहीं होता, उसकी वजह से वो ताकत वहां से मिलती है। तो पिछले वो जो छक्का देखा ना उसके ऊपर पूरा पावर का एग्जीबिशन था, ताकत का प्रदर्शन था वो। 24 रन, स्कोर बढ़ता हुआ 24।
छोड़ना चाहते थे, पीछे फील्डर मौजूद तुषार, अच्छी फील्डिंग का प्रदर्शन। जी हाँ, इस उम्र में भी बढ़िया फील्डिंग करते हैं। कौन कहता है इनकी उम्र 45 के ऊपर है। ये फील्डर बढ़िया है, क्रिकेटर बढ़िया है, गेंदबाजी करते हैं, बैटिंग भी करते हैं। क्रिकेट का जज्बा होना चाहिए आप में मौजूद, स्पिरिट होना चाहिए वो खेलने का आप में, वो है इस खिलाड़ी में। 25, 25 रन, दूसरा ओवर चल रहा है ये, आखिरी गेंद बाकी है इस ओवर की। अच्छा ओवर गुजर रहा है, 9 रन अब तक इस ओवर में आए हैं। आड़े बल्ले से क्या बात है, शॉट को खेला है और छक्का भी जड़ा है। थर्ड मैन के इस बार फाइन लेग के ऊपर से वेलकम ये मैक्सिमम इकतीस पे 31 रन, 15.5 की औसत से पहले दो ओवर में रन आए हैं। तो ताबड़तोड़ शुरुआत जो जरूरी थी वो शुरुआत दिलाई है किसने? संदीप पुरोहित। 21 रनों की पारी, नाबादे अभी भी 7 गेंदों का सामना किया, 2 छक्के 2 चौके। पिछला जो शॉट खेला ना फाइन लेग के ऊपर से, मजा गया शॉट को देख के।
નયન પટેલ ને હે ભાઈ?
नयन पटेल गेंदबाजी का भार जारी रखेंगे। पहला ओवर महंगा रहा था, पहले ओवर में 15 रन आए थे, वापसी करना चाहेंगे। पावर प्ले खत्म हो चुका है। ये अच्छी गेंदबाजी, जी हाँ, उंगलियां घुमाते हैं। कल भी मैंने देखा था कि इनका जो रनअप रहता है वो बिल्कुल डीजे ब्रावो टाइप का रहता है, लेकिन उसके बाद जब अंत में शोल्डर जब वो अपना मारते हैं ना तो वहां पे शोल्डर यूज नहीं करते, उंगलियां घुमाते हैं, कलाइयां घुमाते हैं। अच्छी सोच है, मॉडर्न क्रिकेट का फंडा है ये। इस बार रिवर्स भी पैटर्न करना चाहते थे, लेकिन इसके लिए गति चाहिए। अगर आपको इस शॉट को खेलना चाहते हैं तो कनेक्शन तब होगा, बाई का इशारा, कनेक्शन तभी होगा जब गति होगी। ये गति नहीं देंगे नयन, आपको गति प्रदान नहीं करेंगे, आपको अपना जोर लगाना पड़ेगा। पहले ओवर में थोड़ा पावर ऑफ एग्जीबिशन दिखा था, लेकिन इस बार खामोश रखा है पहली 2 गेंदों पे बल्लेबाज को। 32 रन, 32। अच्छी गेंदबाजी नयन के द्वारा।
આ જ ને પેલો નીરવ ડ્રીમ ઇલેવન વાળો.
ઓનર એ જ ને પેલો.
फील्डिंग में तब्दीली, ऑफ साइड के ऊपर पॉइंट है, कवर डीप में खड़ा है, सामने एक्स्ट्रा कवर थर्टी यार्ड सर्कल में है और लॉन्ग ऑफ ये बाउंड्री लाइन के ऊपर। छोटी गेंद ऑफ स्टंप के बाहर रूम था लेकिन वाइड होगी निश्चित तौर से। अंपायर नईम रावत का इशारा वाइड। तैंतीस रन, थर्टी थ्री। तीसरा ओवर प्रगति पर चल रहा है। बड़ा टारगेट यहाँ पे चाहिए। एलिमेंटरी ये गेम है, ये डू और डाई मुकाबला, दोनों टीमों के लिए मस्ट विन कंडीशन। ये शॉट अच्छा है, बिल्कुल सीधे बल्ले से लॉन्ग ऑफ की दिशा में डाउन द ग्राउंड, सामने फील्डर मौजूद, एक ही रन प्राप्त होगा। थर्टी फोर, चौंतीस रन। अच्छी गेंदबाजी कर रहे इस ओवर में वापसी की है और स्ट्राइक गेंदबाज है ना, तो वो जानते हैं कैसे वापसी करनी होती है। थर्टी फोर, चौंतीस रन, ढाई ओवर का खेल हो चुका है। ऑफ स्टंप के बाहर पॉइंट है, कवर है, सामने लॉन्ग ऑफ है, पीछे एक शॉर्ट थर्ड मैन है। आगे आए, कदमों का इस्तेमाल किया और कितने रन मिलेंगे? पूरे छह रन। अच्छा कैच वहां पे क्राउड में लिया, बिल्कुल सामने। अन्यथा वहां पे बीट किया था बल्लेबाज को, बाई का इशारा, ये दूसरा बाई के रूप में इस ओवर में रन आता हुआ। दोनों बार रिवर्स ही अटेम्प्ट किया था, लेकिन वो पिछला शॉट, कदमों का इस्तेमाल, डाउन द पिच, बिल्कुल गेंद की लाइन में आए और सीधा तीर जैसा छक्का लगा दिया। चार इकतालीस रन, फोर्टी वन। तीसरा ओवर चल रहा है, इस ओवर की आखिरी गेंद होगी। सामने संदीप पुरोहित, ऑफ स्टंप के बाहर रूम था, वहां पे कवर में फील्डर मौजूद, मना किया शिवचरण ने। अच्छी सोच, रन आउट होना नहीं चाहेंगे क्योंकि स्टार्ट अच्छा मिल चुका है। तीन ओवर के बाद इकतालीस, इकतालीस रन बिना किसी विकेट के नुकसान पे डीजे। तीन ओवर खत्म हो चुके हैं। मराठा वॉरियर्स इकतालीस, इकतालीस रन बोर्ड के ऊपर लगा चुके हैं। टॉस वैसे जो जीता था जेनिथ वॉरियर्स ने, फैसला उनका फील्डिंग का था। पहले तीन ओवर में तेरह दशमलव सड़सठ की औसत से रन बने हैं, तो प्रेडिक्टेड अगर प्रोजेक्टेड स्कोर देखा जाए तो 109 रन। यहां से अगर इसी रफ्तार से चले, इसी गति के साथ रन गति बढ़ती रही तो 109 टूर्नामेंट का पूरा हाईएस्ट टोटल हो जाएगा। 102 रन है हाईएस्ट टोटल इस टूर्नामेंट का, 102 है। जलासा इलेवन ने बनाया था और पहले क्वालिफायर में चॉकलेट वॉरियर्स ने भी बनाया 102 run. Bowler name please Tushar भाई। राकेश हड़पति रबाड़ा। राकेश गेंदबाजी में परिवर्तन के तौर पे आए हैं। छोटी गेंद, पटकी हुई गेंद थी, ऑफ स्टंप के बाहर खेलने का प्रयास था लेकिन कनेक्शन हुआ नहीं शिवचरण के बल्ले से। थोड़ा जल्दी खेल गए शॉट को। ये स्कोरिंग गेंद थी, मौका था, चाहते तो ऑफ स्टंप के बाहर सफल करके लॉन्ग ऑन मिड विकेट के ऊपर भी खेल सकते थे, लेकिन ये ऑफ स्टंप के बाहर अच्छा खेलते हैं, स्लैश करना पसंद करते हैं। ऑफ स्टंप के बाहर अमूमन प्रोटेक्शन बाउंड्री लाइन के ऊपर कम होता है, जो देख सकते हैं आप स्वीपर पॉइंट मात्र एक खड़ा है, खड़ा है बाउंड्री लाइन के ऊपर। आगे आए, कदमों का इस्तेमाल किया और फील्डर है मौजूद वहां पे और विकेट का पतन, विकेट गिरा है यहां पे Rakesh Hadpati. Bowling change has been work here for the Zenith Warrior, the first wicket goes down.
सफलता दिलाई है राकेश ने, पहली सफलता। इस बार ऑफ स्टंप के बाहर जाके रूम बनाया और फील्डर था वहां पे आकाश, गलती कर दी, गलती कर दी। ये दो गेंदों के ऊपर दो विकेट निश्चित तौर से लिखे थे, मौका पूरा बना था। ऑफ स्टंप के बाहर छोटी गेंद को सफल किया, middle of the bat connection हुआ, लेकिन वो कौन लंबा है, हवा में ज्यादा गेंद चली गई, एलोवेशन प्राप्त हुआ नहीं, बिल्कुल एड्रेस के ऊपर गेंद थी, लेकिन गलती कर दी। अब देखना होगा ये गलती कितनी महंगी पड़ेगी। संदीप का वो कैच था, 23 के ऊपर खेल रहे संदीप, बड़ा नुकसान पहुंचा सकते हैं टीम को, क्योंकि अगर वो टिक गएगा ना तो 100 के करीबन स्कोर वो ले जा सकते हैं। ऐसी उनकी ताकत है। वो प्रदर्शन अच्छे लय में लग रहे, अच्छा प्रदर्शन किया है अब तक उन्होंने। दो छक्के दो चौके उनकी पारी में। ये आने वाला वक्त बताएगा कि ये कैच कितना महंगा होगा। ये शॉट हवा में है, लेकिन छह रन पूरे मिलेंगे, क्योंकि जैसे ही गेंद बल्ले के ऊपर लगी ना, लग गया था कि ये छक्का होगा। स्कोर 48 रन। ऑफ स्टंप के बाहर ये स्लैश किया है, पॉइंट के ऊपर से गेंद जा रही है, रुकेगी नहीं, चौका। ये महंगा ओवर, क्योंकि वो कैच छूटा था ना, उसकी वजह से अब ये महंगा ओवर नजर आएगा। अगर वो कैच हो जाता तो कुछ रन रेट के ऊपर फर्क पड़ जाता। 52 50 के ऊपर स्कोर पहुंच गया। Early join the party with Sandeep Purohit. एक छक्का जड़ा फाइन लेग के ऊपर से, इस बार ऑफ स्टंप के बाहर गेंद डाली, रूम मिला और उस रूम का उसको ने, उन्होंने कमरा बना दिया, चौका बटोर दिया। 52। फिर से ऑफ स्टंप के बाहर किनारा लगा, शॉर्ट थर्ड मैन के मिस फील्डिंग और चौका। ये होना नहीं चाहिए, ये दबाव पीछे अ, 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 कई बार होता है गेंद घूमती है। 56।
पटेल हमें बता रहे हैं कि आज सभी जो टीमें खेली है ना, पहली दो चॉकलेट वॉरियर्स और नीरव इलेवन, उन्हों, उनके लिए भी पहले हाफ बहुत ही बढ़िया रहे थे। चॉकलेट वॉरियर्स जिन्होंने चार ओवर में 62, उनके रिप्लाई में नीरव इलेवन उन्होंने भी छप्पन, और यहाँ पे भी मराठा वॉरियर्स। पहला हाफ सभी टीमों के लिए अच्छा गुजर रहा है। यहाँ पे भी चार ओवर में छप्पन रन बन चुके हैं।
जोसेफ लुइस ને?
जोसेफ टीम के कप्तान जोसेफ अब गेंदबाजी का भार संभालेंगे कमेंट्री एंड से। पहला हाफ खत्म हो चुका है। पहला हाफ मराठा वॉरियर्स के नाम रहा है। छप्पन रन जड़ चुके हैं और संदीप पाटिल ऑन फायर, तीन गेंदे चौदह रन। ये लो फुल टॉस गेंद थी और जमीन के सहारे गैप में गेंद को डाल दिया है। चौका पहली गेंद के ऊपर, स्वागत है आपका जोसेफ, चौके के साथ साठ रन। साठ रन इस चौके की मदद से। बेहतरीन शॉट पहली ही गेंद के ऊपर, वेलकम चौके की मदद से किया है स्वागत जोसेफ का। अच्छे लय में है संदीप पुरोहित, सत्ताईस के ऊपर एक कैच छूटा था उनका। पांचवा ओवर प्रगति पर है। ऑन साइड के ऊपर डीप स्क्वायर लेग है, डीप मिड विकेट और लॉन्ग ऑन। अच्छी गेंद सीधे बल्ले से कॉपी बुक स्टाइल में खेला है कवर की दिशा में, एक ही रन प्राप्त होगा। नो बॉल का इशारा, नो बॉल का इशारा। According to fielding rules thirty yard circle के अंदर कंपलसरी चार फील्डर होने चाहिए as per according to ICC rules. और इस दो रन की मदद से नो बॉल ने कितना बासठ,
હા સિક્સટી ટુ
सिक्सटी टू, बासठ रन स्कोर बढ़ता, फ्री हिट।
कैंसिल किया है जी, ओके थैंक यू, रद्द किया है इस नो बॉल को, एक ही रन मात्र मिलेगा। 61, 61 रन। मराठा वॉरियर्स बहुत ही बढ़िया शुरुआत मिली है उनको। पांचवा ओवर चल रहा है और बोर्ड के ऊपर 12 से भी ज्यादा का औसत, 14.8 का औसत चलता हुआ current run rate. Projected score अब तो 110 के ऊपर निकल गया, 113। इसी रफ्तार से अगर चले ना तो पूरे टूर्नामेंट का हाईएस्ट टोटल देखने को मिल सकता है। ये एलिमिनेटर गेम है, ये मस्ट विन मुकाबला है, तो दोनों टीमों के एड़ी चोटी का जोर लगाना पड़ेगा। ऑफ स्टंप के बाहर ये नजाकत भरा शॉट कट किया था वहां पे, शॉर्ट थर्ड मैन काफी दूर, तुषार व्यास मौजूद थे वहां पे, एक गली में फील्डर मौजूद बिल्कुल बैकवर्ड पॉइंट के बाजू में। ऑफ स्टंप के बाहर स्वीपर पॉइंट खड़ा है, बैकवर्ड पॉइंट डीप में है, एक्स्ट्रा कवर वो भी डीप में है, और अब वो लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है तो deep mid wicket long on और डीप स्क्वायर लेग, पीछे short fine leg, short third man off stump के ऊपर, एक बैकवर्ड पॉइंट थर्टी यार्ड सर्कल के अंदर, सामने कवर थर्टी यार्ड सर्कल के अंदर और एक लॉन्ग ऑफ और कवर डीप में, ये फील्डिंग पोजीशन। अच्छा शॉट साथ सामने खेला है, डाउन द ग्राउंड फील्डर मौजूद लॉन्ग ऑफ के ऊपर, एक ही रन प्राप्त होगा। अच्छा ओवर ये गुजर रहा है जोसेफ का, एक चौका पहली गेंद के ऊपर आया, लेकिन उसके बाद ऑफ साइड ओरिएंटेड गेंदबाजी की है। लेफ्ट हैंड बल्लेबाज को खास करके खामोश रखा है ऑफ स्टंप के बाहर, उनका वैसे स्ट्रॉन्ग जोन होता है ऑफ स्टंप लेफ्ट हैंड बल्लेबाज के लिए। 63 सफल किया ऑफ स्टंप के बाहर, कनेक्शन ठीक हुआ नहीं, अंदरूनी किनारा लगा, लेकिन फिर भी तेज गति से गेंद ट्रैवल कर गए। उसकी वजह क्या थी? बॉटम एज लगा था। 64, 64 रन। पांचवा ओवर प्रगति पर है, इस ओवर की आखिरी गेंद होगी। 64, 64 रन। संदीप 29 के ऊपर, संदीप पुरोहित 29 के ऊपर, संदीप पाटिल 16 के ऊपर। फिर से इस बार किनारा लगा है, फील्डर है मौजूद वहां पे, शॉर्ट फाइन लेग के ऊपर मौजूद था फील्डर, एक ही रन प्राप्त हुआ। और ओवर की समाप्ति 5 ओवर के बाद 65 रन, 9 रन इस पहले जोसेफ के ओवर में आए, एक विकेट के नुकसान पे 5 ओवर के बाद 65 मराठा वॉरियर्स।
पांच ओवर की समाप्ति, तेरह की औसत से रन आ रहे हैं, सिक्सटी फाइव पैंसठ रन। शुरुआत जो की थी ना उसको अभी तक जारी रखा है। चिराग गेंदबाजी का भार संभालेंगे फार एंड से। पहला ओवर जो रहा था उसमें चौदह रन आए थे, महंगा रहा था पहला ओवर। नयन उन्होंने अपना स्पेल खत्म कर दिया है, दो ओवर में तेईस रन। सफल गेंदबाज मात्र एक राकेश हड़पति, जिनको एक विकेट प्राप्त हुआ है। फील्डिंग में तब्दीली, लेफ्ट हैंड बल्लेबाज के लिए डीप में फाइन लेग है, डीप स्क्वायर लेग बिल्कुल लॉन्ग लेग की ओर, सामने डीप मिड विकेट और लॉन्ग ऑन, ये प्रोटेक्शन पूरा बाउंड्री लाइन के ऊपर। सामने मिड ऑफ खड़ा है, कवर है, पॉइंट है, एक्स्ट्रा कवर डीप में है। कदमों का इस्तेमाल करने का प्रयास था लेकिन जल्दी खेल गए शॉट को। छोटी गेंद नहीं थी ये, गुड लेंथ के ऊपर टप्पा खाई थी। ऊपर गेंदबाजी अच्छी मानी जाती है, खास करके डेथ ओवर में, क्योंकि कई कबार क्या गेंदबाज गेंदबाज क्या करते हैं कि ब्लॉक होल में ज्यादा करने के प्रयास में फुल टॉस या तो ओवर पिच हाफ वॉली दे बैठते हैं, लेकिन ऊपर की गेंदबाजी किसी भी स्टेज पे, पावर प्ले हो या बीच के ओवर चल रहे हो, मिडल ओवर हो या तो फिर डेथ ओवर, ऊपर की गेंदबाजी गुड लेंथ के ऊपर ऑफ स्टंप के बाहर अच्छी मानी जाती है। उस एंड से इस एंड से गेंदबाजी करते एक्स्ट्रा बाउंस मिलता है। ये कनेक्शन अच्छा है, ये शॉट अच्छा है, शॉट हवा में है, फील्डर वहां पे मौजूद है और कोई गलती नहीं करेंगे। What a catch, it's a nice catch, presence of mind, अपनी नजरें अंत तक गेंद के ऊपर टिकाई रखी और अंत में एक अच्छा कैच वहां पे लिया और चलता किया है यहाँ पे संदीप पाटिल को। 16 के ऊपर वापस जाएंगे, छियासठ के ऊपर दूसरा wicket. Fielder name please Tushar भाई, फील्डर नेम।
तुषार भाई, fielder name Sunny, Sunny Patel fielder मौजूद थे। बढ़िया कैच लिया। जी हाँ, हवा में काफी देर तक गेंद रही थी, ऊंचाई मात्रा हासिल हुई, लंबाई प्राप्त नहीं हुई, लेकिन धूप जब खिली होती है ना दोपहर की गर्मी में ये कैच लेना उतना आसान नहीं होता, आपको अपनी नजरें अंत तक टिकाए रखनी पड़ती है। और ब्रिलियंट पीस ऑफ टाइमिंग वहां पे कैच में दिखाया, बहुत ही बढ़िया। दूसरा विकेट एक अच्छे कैच के तहत, इस बार स्कूप खेला है, पीछे भाग रहे तुषार व्यास लेकिन रोक नहीं पाएंगे। आउटफील्ड बहुत ही बढ़िया है यहाँ का। सत्तर रन सेवेंटी बॉल के ऊपर बन गए थे। स्कूप शॉट बहुत ही बढ़िया, सब काफी तीर है इनके तर्कस में, कई सारे शॉट है इनके पास। जो पिछला शॉट देखा ना उसकी वजह से अब शॉट फाइन लेग पीछे लग गया है, उससे पहले मात्र शॉट थर्ड मैन था। रिवर्सिव फुलटॉस गेंद, कनेक्शन हुआ है, पूरे छह रन मिलेंगे, क्या बात है। पॉइंट के ऊपर से छक्का जड़ दिया, मजा आ गया इस शॉट को देख के। छहत्तर, seventy six run Maratha warriors. Full toss गेंद और कड़क शॉट ये खेला है, one bounce straight into the fence, fine leg की दिशा में पहले पॉइंट, उसके बाद फाइन लेग की दिशा में फुल टॉस गेंद के ऊपर चौका जड़ दिया।
पटेल के ऊपर धावा बोला है यहाँ पे संदीप पुरोहित ने। पहले रिवर्स स्वीप के अंदाज में इम्प्रोवाइजेशन किया, पॉइंट के ऊपर से छक्का जड़ा, इस बार फुलटॉस की गेंद को रूम बनाया, मैन्युपुलेट किया था गेंदबाज को, क्योंकि काफी हरकत दिखाई थी उन्होंने, क्रीज के बाहर गए अंदर आए, उसकी वजह से वो मैन्युपुलेट हुए गेंदबाज और फुलटॉस गेंद दे बैठे, फाइन लेग के ऊपर से चौका जड़ दिया, स्कोर पहुंचा दिया 80 run. Now Sandeep fire on fire on fire, आगे आके कदमों का इस्तेमाल करके सीधे बल्ले से खेलने का प्रयास था, मात्र सिंगल लेना चाहते थे। ओवर की समाप्ति, वाइड का इशारा, वाइड का इशारा अनस लहर के द्वारा। 81, 81 रन, स्कोर बढ़ता हुआ। चॉकलेट वॉरियर्स और नीरव वॉरियर्સ ના બેટ્સમેન જમવાનું આવી ગયું છે તો જમી લેજો। નીરવ ઇલેવન ને ચોકલેટ વોરિયર્સ ના પ્લેયર્સ જમી લેજો, જમવાનું આવી ગયું છે। हल्के हाथों से जेंटली पुश किया है, फील्डर मौजूद, एक ही रन मात्र प्राप्त होगा। 82 82 रन इस ओवर में, 17 रन आए चिराग के इस दूसरे ओवर में। महंगा ओवर, एक विकेट मिला जरूर, लेकिन महंगा ओवर ये गुजरा। 17 रन इस ओवर में, 6 ओवर के बाद 82 मराठा वॉरियर्स 2 विकेट के नुकसान पे। 82 रन 82 6 ओवर के बाद मराठा वॉरियर्स का स्कोर है। संदीप 46 के ऊपर, क्या आज के दिन का ये दूसरा हाफ सेंचुरी दिखेगा? उससे पहले विशाल पांचाल ने 62 रनों की पारी खेली थी चॉकलेट वॉरियर्स की ओर से खेलते हुए। तो संदीप पुरोहित 46, 46 के ऊपर खेल रहे, मात्र 4 रन दूर है। अब कप्तान जोसेफ, पहला ओवर अच्छा रहा था, 9 रन। ये इस बार कनेक्शन हुआ है बल्ले के बीचों बीच, कितने रन पूरे? 6 रन मिलेंगे। छक्के के साथ वापसी यहाँ पे वेलकम किया है जोसेफ का।
फिर से इस बार सीधा बिल्कुल सामने, इस बार भी छक्का मिलेगा जोसेफ का। दो गेंदों के ऊपर छह रन के साथ स्वागत करते हुए संदीप पुरोहित अट्ठावन के अपने निजी स्कोर के ऊपर और टीम का स्कोर पहुंचा दिया 94 चौरानवे रन।
हम तुम्हारी जानिसारी और वफादारी से बेहद खुश। इसलिए हम।
अच्छी गेंदबाजी, back of length, left arm orthodox की ये गेंद अच्छी रहती है। ऑफ स्टंप के बाहर पड़ने के बाद इस पर अतिरिक्त उछाल मिला, कनेक्शन नहीं हुआ उसकी वजह से, लेकिन दो छक्के ऑलरेडी आ चुके हैं। इस बार लेग स्टंप के बाहर ये फ्लिक किया था, ये शॉट को पिकअप शॉट माना जाएगा, लेकिन गति इतनी थी ना इस शॉट के ऊपर कि अगर फील्डर होता ना तो भी पहुंच नहीं पाता। था फील्डर लेकिन दर्शक बन के रह गया, दर्शक। लेकिन मानना पड़ेगा क्या पारी खेली है Sandeep Purohit. Through the inning चौके के साथ पारी की शुरुआत की थी, अभी भी डटे हुए हैं और काफी नुकसान पहुंचाया, सभी गेंदबाजों को आड़े हाथ लिया है। 63 के ऊपर खेल रहे वो। Deepak Patil get off the mark with the single, दूसरा रन लेना चाहते हैं और मना किया, मना किया। अच्छा पिको पर थ्रो, जी हाँ, रन आउट होना नहीं चाहेंगे। सात ओवर की समाप्ति, हंड्रेड सौ रन बॉल के ऊपर, तीन फिगर में स्कोर पहुंचता हुआ दो विकेट के नुकसान पे। सेवन ओवर, सौ रन, हंड्रेड रन बॉल के ऊपर, दो विकेट के नुकसान पे। तुषार व्यास पहली बार गेंदबाजी का आक्रमण संभालेंगे फार एंड से।
ये पहली गेंद के ऊपर छह रन के साथ स्वागत किया है तुषार का। Welcome with the maximum over cow corner area. 106 run tournament का हाईएस्ट टोटल लग गया। लगातार दो गेंदों के ऊपर दो बड़े शॉट, क्या बात है। स्कोर अब पहुंचता हुआ 112 रन। आखिरी ओवर में, डेथ ओवर में यहाँ पे गेंदबाज की धुलाई होती हुई।
युग युग की जंजीरों को।
दीपक पाटिल, उन्होंने भी अब तो पार्टी ज्वाइन कर ली है संदीप पुरोहित के साथ। जो भी बल्लेबाज आ रहा है ना, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर रहा है। दीपक पाटिल तीन गेंदों में तेरह रन, तीन गेंदें खेली थी, तेरह रन, दो गेंदों के ऊपर दो छक्के जड़ दिए। मराठा वॉरियर्स बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन थ्रू द इनिंग. पहले ही ओवर से देखा जाए ना तो उनका दबदबा रहा है पहली पारी में मराठा वॉरियर्स का। चार ओवर में छप्पन रन थे। अब यहां पे भी चार गेंदे बाकी और छप्पन रन ऑलरेडी बन चुके हैं। अभी भी चार गेंदे बाकी है, 112 रन बॉल के ऊपर, टूर्नामेंट का हाईएस्ट टोटल। और एक बात बता दूं आपको, एक सौ उनतीसवां ये छक्का था पूरी टूर्नामेंट का। सीधे बल्ले से इस बार डाउन द ग्राउंड, फील्डर मौजूद लॉन्ग ऑन की दिशा में, एक रन ही मात्र प्राप्त होगा, 113 रन। और चौके कितने, 108 चौके पूरे टूर्नामेंट में लगे हैं। अंदाजा लगाया जा सकता है कि टेनिस, मॉडर्न Tennis cricket किस हद तक पहुंच गया है। इस बार विकेट का मौका बना था और विकेट मिला है तुषार व्यास को पहली ओवर में। दो छक्के जरूर आए लेकिन उसके बाद वापसी की है। 113 के ऊपर तीसरा।
तुषार व्यास पहले ओवर में विकेट मिला है, 113 रन लेकिन बॉल के ऊपर। सनी ने कैच लिया वहां पे, ऑफ स्टंप के बाहर निश्चित तौर से वाइड होगी, बल्लेबाज से दूर रखने का प्रयास है क्योंकि ऑफ स्टंप के ऊपर पॉइंट है, कवर है, एक्स्ट्रा कवर है, फील्डर मौजूद है, उसकी वजह से सोच अच्छी है लेकिन वाइड हो गई। ये बिल्कुल यॉर्कर गेंद थी, खोद के निकाला हेलीकॉप्टर, छोटा फ्लिक किया। दूसरा रन लेना चाहते हैं, running mid the wicket, run out का मौका और हो गए। अच्छा पिकअप और थ्रो वहां पे फील्डर के द्वारा और अच्छा कलेक्शन तुषार व्यास के द्वारा रन आउट के रूप में चौथा विकेट गिरा 115 के ऊपर। अगर आखिरी गेंद के ऊपर छक्का लगाते तो विलास पाटिल के द्वारा 500 रुपये मिलेंगे। आखिरी गेंद के ऊपर छक्का जड़िए 500 कमाइए। हवा में है लेकिन थर्टी यार्ड सर्कल के अंदर ऊंची हो गई, फील्डर तुषार व्यास अपने फॉलो थ्रू में ले नहीं पाए। आसान नहीं होता ये कैच लेना, अमूमन इतना आसान नहीं होता। और आठ ओवर की समाप्ति अब हो चुकी है। मराठा वॉरियर्स को रोका है 117 के ऊपर, 117 रन बनाए, चार विकेट के नुकसान पे 63 रनों की पारी खेली। संदीप पुरोहित 25 गेंदों में 63 रन बनाए, पांच छक्के चार और चौके कितने छह, स्ट्राइक रेट दो सौ बावन का। शिवचरण जिन्होंने 14 रन बनाए, संदीप पाटिल 16 रन बनाए, दीपक पाटिल 6 गेंदों में 17 रन नाबाद रहे। तो इस प्रकार से 117 रन मराठा वॉरियर्स ने बोर्ड के ऊपर जड़े। ये 117 रन पूरे टूर्नामेंट का सबसे हाईएस्ट टोटल। और कौन से मैच में आया? एलिमिनेटर में आया है, प्लेऑफ का मुकाबला चल रहा है। ये डू और डाई मस्ट विन मुकाबला, 118 रन बनाने होंगे जेनिथ वॉरियर्स को अगर इस मैच को जीत के क्वालिफायर टू में पहुंचना है तो।
रौनक मिस्त्री गेंदबाजी का भार संभालेंगे। 118 रन का टारगेट आठ ओवर में। टूर्नामेंट का हाईएस्ट टोटल लग चुका है। एलिमिनेटर मुकाबले में बहुत ही बढ़िया पारी संदीप पुरोहित के द्वारा। दो सलामी बल्लेबाज अब कार्तिक टंडेल स्ट्राइक के ऊपर, चिराग पटेल नॉन स्ट्राइक एंड के ऊपर। आड़े बल्ले से फील्डर है मौजूद, रनआउट का मौका पहली गेंद के ऊपर, जी नहीं, एक रन आसानी से सर पे कफन बांध के दौड़े थे। और पहली गेंद के ऊपर खाता खोला है कार्तिक टंडेल ने अपना। जेनिथ वॉरियर्स 118 रन का पीछा कर रही है। इसके बाद ये एलिमिनेटर है तो जो टीम हारेगी वो टूर्नामेंट में उनका जो अभियान है वो खत्म हो जाएगा, लेकिन जीतने वाली टीम को नीरव इलेवन के सामने खेलना पड़ेगा क्वालिफायर टू में, क्योंकि फाइनल में चॉकलेट वॉरियर्स की टीम पहुंच चुकी है। रौनक मिस्त्री कमेंट्री एंड से पहली ओवर डाल रहे हैं। रिवर्स अटेम्प्ट करना चाहते थे, वाइड वाइड का इशारा अंपायर नईम रावत के द्वारा। जी हाँ, पूरी तरीके से अपनी पोजीशन चेंज नहीं की थी और इस वाइड की मदद से दो रन स्कोर बढ़ता हुआ। डिपॉजिट में रन काफी है तो एक एक्स्ट्रा एडवांटेज रहेगा गेंदबाज के लिए। दो रन रनअप में थोड़ा चुके थे वहां पे। स्कोर दो रन अभी भी रुका हुआ है। रिवर्स अटेम्प्ट इस बार किया है, पॉइंट की दिशा में सीधा फील्डर को ढूंढ निकाला। शॉट अच्छा था, कनेक्शन अच्छा था, लेकिन सीधा फील्डर के हाथ में। अच्छी गेंदबाजी, बढ़िया गेंदबाजी। खामोश रखा है दोनों बल्लेबाजों को अब तक। चिराग अपना खाता नहीं खोल पाए अभी भी। टारगेट काफी बड़ा है 118 का। अच्छी गेंदबाजी, ऑफ स्टंप के बाहर सफल कर रहे थे। डायरेक्ट थ्रो, जी नहीं, कोई मसला नहीं था, क्रीज में आ गए थे। लेग बाई का इशारा अंपायर नईम रावत का। अच्छी गेंदबाजी, तेज गति से इस बार, जो पिछली गेंद में जो गति थी उसके लिहाज से इस बार थोड़ी गति ज्यादा प्रदान की। ऑफ स्टंप के बाहर हाफ वाली थी, अगर सीधे बल्ले से खेलते तो अच्छा परिणाम आ सकता था, लेकिन पहले से मन बना लिया था कि स्लॉग स्वीप खेलेंगे कहां पे, मिड विकेट लॉन्ग ऑन के ऊपर, उसकी वजह से बल्ला टेढ़ा कर गए और कनेक्शन हो नहीं पाया।
तीन run. Kartik नावन स्ट्राइक। ऑफ स्टंप के बाहर रूम था लेकिन वाइड भी है, ज्यादा बाहर हो गई और चार रन, अतिरिक्त रन वाइड की मदद से स्कोर बढ़ता हुआ चार रन जेनिथ वॉरियर्स का। टारगेट का दबाव रहेगा।
રાકેશભાઈ એ લોકો ને ભાઈ ડીશ કચરા પેટીમાં લાખજો બધા લાખવાનું ચાલુ.
જે જમવા અહીંયા માટે આવ્યા છે એમને એક વિનંતી કરીશ કે જમીને ડીશ અહીંયા એક કચરાપેટી મૂકવામાં આવી છે તેમાં જ નાખજો પ્લીઝ.
બોલ કા પેલા બીજા બે
સ્વચ્છતા જાળવજો, ગ્રાઉન્ડ પર સ્વચ્છતા રાખજો.
આ બે એમાં લાગી.
ये हवा में है, इनसाइड आउट शॉट, फील्डर से दूर, हाथ में लगी लेकिन कैच कंप्लीट नहीं कर पाए। आसान नहीं था ये कैच, उसके लिए अगर एक कैचिंग पोजीशन होता, सिली मिड विकेट, सिली कवर, तो शायद कुछ हो सकता था। एक रन, एक रन की मदद से पांच रन। दिक्कत में लग रहे बल्लेबाज क्योंकि गति काफी है इस गेंदबाज के पास। कठिन सवाल पूछ रहे हैं लगातार, कनेक्शन ठीक तरीके से हो नहीं रहा है, मिस टाइम शॉट सभी हो रहे हैं, कुछ भी सही नहीं घट रहा पहले ओवर में जेनिथ वॉरियर्स के लिए। रन नहीं आ रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं और वो करने पड़ेंगे क्योंकि टारगेट बड़ा है। So nice bowling this time again trying for the reverse sweep, but it's this time change of pace outside the off stump. After pitching there is a some bounce and some movement, no any connection, and with this dot ball score situated only five run on the board without loss. Kartik Tandel दो के ऊपर। रिवर्स अटेम्प्ट किया, बिल्कुल विकेटों के सामने क्लीन बोल्ड, बेहतरीन राइट ऑन द मनी, विकेटें खोल दी अपनी रिवर्स स्वीप खेलने के प्रयास में, दो पैरों के बीच में जो गेंद निकल गई और पहले विकेट का पतन। पहली ओवर में सफलता ब्रेक थ्रू दिलाया है रौनक मिस्त्री ने अपनी टीम को। पांच के ऊपर पहला विकेट गिरा जेनिथ वॉरियर्स का। Now they are in trouble.
लेंथ भी दिखा, चेंज ऑफ पेस भी दिखा। आखिरी गेंद के ऊपर पहली पांच गेंदें जो देखी हमने वो सभी गेंदें ऊपर डाली थी, लेकिन अंत की गेंद बिल्कुल आगे यॉर्कर ब्लॉक है, ब्लॉक हॉल में, और ये होना चाहिए, ये वेरिएशन आपके पास होना चाहिए, आपको प्रेडिक्टेबल नहीं बनना है। वो सेटअप उन्होंने किया था विकेट के लिए और फलस्वरूप आखिरी गेंद के ऊपर विकेट प्राप्त किया। पहले ओवर की समाप्ति पांच रन, साझेदारी बनानी पड़ेगी क्योंकि जब मराठा वॉरियर्स भी बल्लेबाजी पे आई थी तो छह रन के ऊपर विकेट गिरा था उनका भी, लेकिन उसके बाद बढ़िया साझेदारी बनाई उन्होंने। संदीप पाटिल इस बार हवा में गेंद है, काफी दूर है, फील्डर से दूर है और फील्डर हो गए तो भी दर्शक बनके रह गए क्योंकि ये छह रन मिलेंगे। अच्छा कनेक्शन, अच्छा शॉट और छह रन के साथ ग्यारह रन। ऑफ स्टंप के बाहर वैसे तो ये गेंद थी हाफ वॉली, लेकिन ये मॉडर्न Tennis cricket है, कुछ भी नहीं कहा जा सकता। यहाँ पे तो ऑफ साइड की गेंद को भी फाइन लेग के ऊपर धकेल देते हैं। ताकत का प्रदर्शन है, ताकत का ये खेल है। ऑफ स्टंप के बाहर ये सोच अच्छी, लेकिन वाइड ज्यादा बाहर हो गई, लेकिन सोच अच्छी है। यहां से बल्लेबाज को अतिरिक्त प्रयास करना पड़ेगा, थोड़ा सफल करना पड़ेगा, बैकफुट पे जाना पड़ेगा। जो पिछले मैच में भी हमने आखिरी दौर में जो गेंदबाजी देखी था, विशाल पांचाल के द्वारा जो गेंदबाजी दिखी थी वो इसी प्रकार की गेंदबाजी थी ऑफ स्टंप के बाहर।
આને કહી દે ને.
ऑफ स्टंप के बाहर फिर से उसी दिशा में खेला है। इस बार परिणाम क्या मिलेगा? इस बार भी छक्का ही मिलेगा। सेम डिलीवरी और सेम रिजल्ट, मिड विकेट के ऊपर से छक्का जड़ा, स्कोर बढ़ता हुआ अठारह रन। मराठा वॉरियर्स के गेंदबाजों के लिए खुशखबरी है, उनके ऑनर आपके ऊपर फिदा है। दो हजार रुपये का इनाम घोषित किया है। अगर कोई की कोई भी गेंदबाज हैट्रिक चटकाएगा ना तो विलास पाटिल टीम के ऑनर है, उनके द्वारा दो हजार रुपये मिलेंगे।
उंगलियां घुमाई थी, जी हाँ, यहां से हमें नजर आ गया था कि जब वो गेंदबाजी करके स्टंप के पास आए ना तो उन्होंने अपना ग्रिप राशिद खान वाला कर दिया था। Back of length, back of hand ये गेंदबाजी डाली थी, ये गेंद डाली थी। वो डालना पड़ता है, चेंज ऑफ पेस करना पड़ता है, क्योंकि तेज गति के डालने के प्रयास में दो छक्के खा बैठे मिड विकेट की दिशा में। इस बार एंगल भी उन्होंने बदला है, पहले राउंड विकेट आ रहे थे, अब ओवर द विकेट गेंदबाजी कर रहे हैं। फुल टॉस गेंद, इस बार भी उंगलियां घुमाई थी, गैप में गेंद है, फील्डर मौजूद है, डीप में एक ही रन प्राप्त होगा। ये गेंद स्कोरिंग गेंद थी, छक्का जड़ सकते थे इस गेंद के ऊपर, लेकिन कैनिल टंड, कार्तिक टंडेल मौका चूक गए। 19 रन इस सिंगल की मदद से। डिपॉजिट में काफी सारे रन है, तो एक दो ओवर अगर खराब जाते हैं तो भी उतना कुछ मसला होगा नहीं मराठा वॉरियर्स के लिए, क्योंकि उसके बाद आपके पास अगर टारगेट बड़ा है, रन बड़ा, रन आपके पास ज्यादा है, तो आप किसी भी मौके के ऊपर वापसी कर सकते हैं। हैट्रिक के लिए इनाम घोषित किया है विलास पाटिल ने 2000 रुपए का। ऑफ स्टंप के बाहर गेंद थी, उसे पुल शॉट खेलना चाहते थे और बता रहे हैं कि इसको एक्स्ट्रा कवर की दिशा में खेलते तो बेहतर होता। जी हाँ, सोच आपकी अच्छी थी। नयन पटेल अभी भी अपना खाता नहीं खोल पाए। 15 के ऊपर कार्तिक टंडेल खेल रहे, टीम का स्कोर 19 रन है। पावर प्ले का ये आखिरी ओवर और आखिरी गेंद। ये हवा में है, ये शॉट बड़ा है, ये शॉट कितना दूर है, इतना दूर तो होगा जी नहीं, अंदर ही गिर गई, क्योंकि वो काउ कॉर्नर का एरिया काफी लंबा होता है। वो काउ कॉर्नर इसीलिए बोलते हैं कि चांस ऑफ विकेट कॉर्नर उसे बोलते हैं। ये यहाँ पे विकेट का मौका बना है क्योंकि वो कोण काफी लंबा होता है। जब भी बल्लेबाज बड़ा शॉट खेलता है तो वहां पे विकेट का मौका आता है, चांस बनता है, इसीलिए चांस ऑफ विकेट कॉर्नर उसे बोलते हैं। दो ओवर की समाप्ति 20 रन, दो ओवर की समाप्ति पे 20 रन। जेनिथ वॉरियर्स एक विकेट के नुकसान पे 10 रन की औसत से रन आ रहे हैं। 98 रन चाहिए, 98 रन 36 गेंदों में।
बीस रन, जहां पे दो ओवर के बाद तैंतीस रन बने थे मराठा वॉरियर्स के। स्कोर कंपैरिजन में आगे चल रहे मराठा वॉरियर्स। रौनक मिस्त्री सफल ओवर पहला रहा था, एक विकेट प्राप्त हुआ था। अब गेंदबाजी का भार संभालेंगे, वापस अपने स्पेल के दूसरे ओवर दूसरा ओवर लेके आएंगे कमेंट्री एंड से। पावर प्ले के बाद फील्डिंग में परिवर्तन होगा, शॉर्ट थर्ड मैन पॉइंट है, सामने cover, long off, extra cover deep में किनारा लगा है, अंदरूनी किनारा, पीछे गेंद जा रही है, फील्डर उसके पीछे भाग रहे हैं। चौका नहीं रुकेगा क्योंकि अगर अब एज लगता है तो पीछे आउटफील्ड काफी तेज रहता है, निकल जाएगा चौका। चौबीस रन। यहां से एक्सेलरेट करना पड़ेगा पारी को, उसकी शुरुआत कर दी है नयन पटेल ने। धीमी गति की गेंद, इसीलिए कनेक्शन हुआ नहीं है क्योंकि बल्ला क्रॉस बैटेड शॉट खेलने का प्रयास था, हॉरिजॉन्टल बल्ला किया था लेकिन किनारा लग गया और स्कोर बढ़ता हुआ इकतीस थर्टी वन रन। ग्यारह रन अब तक इस ओवर में आ चुके हैं। पहला ओवर जहां रौनक मिस्त्री का अच्छा रहा था, मात्र चार रन दिए थे, तो यहां पे अब धावा बोला है उनके ऊपर भी बल्लेबाजों ने और वो करना पड़ेगा क्योंकि टारगेट बड़ा है आपके पास। सभी ओवर में बड़े प्रहार चाहिए, सभी ओवर में सभी बल्लेबाजों को प्रयास करने पड़ेंगे बड़े शॉट के लिए। गेंदबाज के लिए एक एक्स्ट्रा एडवांटेज ये रहेगा कि रन ज्यादा है तो प्रयास ज्यादा हो गए, तो प्रयास ज्यादा हो गए तो विकेट के मौके भी बनते हैं।
धीमी गति की गेंद से छकाया था वहां पे, नो मैंस लैंड में गेंद गिरेगी, रोकना पड़ा अंत में अपना बल्ला, क्योंकि अगर शॉट कंप्लीट करते ना तो मेरे ख्याल से किनारा भी लग लग सकता था। इसकी वजह से अच्छी सोच, धीमी गति की गेंद चेंज ऑफ पेस करते हैं, गति में परिवर्तन करते हैं और गति से छकाया था इस बार। बत्तीस run, thirty two. That's a nice bowling straight into the block hole. Batsman wants to play shuffle offside the off stump and there is a dislodge the bails. It's a nice bowling straight into the money. 32 loss of two wicket. दूसरा विकेट गिरा है। यहाँ पे आयोजन किया जाएगा। नीरव कप तो खेला ही जाएगा मार्च महीने में। उसके अलावा एक और बड़ा tournament, major tournament, the great Maratha tournament आयोजित VIJALPORE फाइटर लीग के द्वारा। तारीख याद रखिएगा 11, 12, 13 मार्च, 11 से 13 मार्च इसी कोथमड़ी के पूंजन ग्राउंड के ऊपर। एंट्री फी 15,000 है, विनर प्राइज है 25,000 प्लस ट्रॉफी, रनर सबको मिलेंगे 20,000 प्लस ट्रॉफी। और इस टूर्नामेंट में जो भी VIJALPORE के वोटिंग कार्ड है, जो हाँ जिनके पास वो वोटिंग कार्ड होगा, VIJALPORE के खिलाड़ी इसमें खेल पाएंगे। और अगर आपको कांटेक्ट करना है इस टूर्नामेंट में भाग लेने के लिए तो विनय गुप्ता, सागर और जीतू प्रजापति, आप इनका संपर्क कर सकते हैं। विनय गुप्ता जिनका मोबाइल नंबर है seven zero one six seven double nine two four two, Sagar उनका mobile number eight seven eight zero two six seven four double five और जीतू प्रजापति nine five seven double four zero six nine four six. ये कांटेक्ट आपको किसके लिए करना है? द ग्रेट मराठा टूर्नामेंट में अगर आपको अपनी टीम को पार्टिसिपेंट के तौर पे उतारना है, रजिस्टर अगर आपको टीम को करना है तो 11, 12 और 13 मार्च को ये टूर्नामेंट होगा इसी ग्राउंड के ऊपर। विकेट मिला है, अच्छी गेंदबाजी पहले ओवर में की थी, यहाँ पे भी थोड़ी मार पड़ी लेकिन उसके बाद वापसी की। पिछली पहली ओवर में भी यॉर्कर के तहत ही विकेट मिला था। तो ये इनका, ये जो है ना, ये यूएसपी है, ये इनका स्टॉक बॉल है, लेकिन सरप्राइजिंग डिलीवरी के तौर पे डालते हैं।
अच्छी गेंद कलाइयों के सहारे फ्लिक किया, हल्के हाथों से जोसेफ ने मोड़ा स्क्वायर लेग की दिशा में एक रन के लिए। 33, तीन ओवर के बाद 33 रन, दो विकेट के नुकसान पे जेनिथ वॉरियर्स। शिवचरण गेंदबाजी के ऊपर लीडिंग विकेट टेकिंग में दूसरे पायदान पे है, छह विकेट है उनके नाम। और अगर हाईएस्ट रन गेटर की बात की जाए तो संदीप पुरोहित 135 रन, लीडर बोर्ड में टेबल टॉप में है। शिवचरण दूसरे पायदान पे है गेंदबाजी में, पहले पायदान पे जतिन जादव है। इकोनॉमी की वजह से विकेट तो दोनों की सेम है, छह विकेट। शिवचरण गेंदबाजी का भार संभालेंगे, पहला परिवर्तन गेंदबाजी में। अच्छी गेंदबाजी, जोसेफ ने वैसे तो मन बनाया था कि ऑफ स्टंप के बाहर जाएंगे और fine leg, square leg, long leg का एरिया टारगेट करेंगे, लेकिन गति ज्यादा थी इस गेंद के ऊपर, पड़ने के बाद थोड़ी जल्दी आ गई। शरीर के काफी करीब से शॉर्ट आर्म जैब अगर आप खेल सकते हैं तो इस शॉट को खेल पाएंगे, वो खासियत आपके, आपके पास होनी चाहिए शॉर्ट आर्म जैब वाली। लो फुल टॉस गेंद, किनारा लगा, फील्डर पीछे मौजूद, एक ही रन प्राप्त होगा। चौंतीस रन। चौंतीस रन हवा में है, कोई गलती नहीं करेंगे विकेट कीपर। विकेट का पतन यहाँ पे, आ, क्या बात है, शिखर धवन वाला स्टाइल वहां पे दिखाया शिवचरण ने। चौंतीस रन।
चौंतीस के ऊपर चौथा विकेट गिरा, लगातार दो गेंदों के ऊपर दो विकेट शिवचरण के नाम, हैट्रिक का मौका। कोई भी गेंदबाज अगर हैट्रिक चटकाएगा ना तो मराठा वॉरियर्स के ऑनर विलास पाटिल, मराठा वॉरियर्स के ऑनर, उनके द्वारा दो हजार रुपए का इनाम। हैट्रिक का मौका, एक विकेट चटकाइए दो हजार रुपये जीत। फील्डर नेम प्लीज, ये जो कैच लिया वो फील्डर का नाम। Sandeep, Pradeep, okay thank you. Hat-trick का मौका, शिवचरण नामन हैट्रिक इस बार सफल किया है। <clears throat> फील्डर मौजूद शॉर्ट फाइन लेग के ऊपर, अच्छी गेंदबाजी, अच्छी गेंदबाजी शिवचरण के द्वारा।
આકાશ છે ને
राकेश हड़पति बल्लेबाजी के ऊपर, चौंतीस के ऊपर चार विकेट।
પછી એ લોકો મારા ઉપર ચડે કે તમે શું કર્યું એમ ને તેમ.
सीधे बल्ले से डाउन द ग्राउंड शॉट, सामने की दिशा में फील्डर मौजूद, एक ही रन प्राप्त होगा। चौका मिल गया मिसफील्ड की वजह से, और इस चौके की मदद से अब स्कोर अड़तीस रन, अड़तीस रन चार ओवर की समाप्ति के बाद जेनिथ वॉरियर्स चार विकेट के नुकसान पे।
अस्सी रन चाहिए जीतने के लिए 24 गेंदों में। 20 का रिक्वायर रन रेट, हर ओवर में 20 रन बनाने होंगे अगर इस मैच को अब जीतना है तो।
કાલે કઈ શુભમ પટેલ
छोटी पटकी गेंद ऑफ स्टंप के बाहर रूम था, गैप में गेंद को धकेला है, लेकिन एक ही रन प्राप्त होगा। एक रन के साथ थर्टी नाइन उनचालीस रन। राकेश हड़पति ने अपना खाता खोला इस एक रन की मदद से।
એ તો સારું કે બધી પેલું ટુર્નામેન્ટ મેચ સ્કોરિંગ કરી અડધા
थर्टी नाइन उनचालीस रन, चार विकेट के नुकसान पे। पांचवा ओवर प्रगति पर चल रहा है।
હવે બધા માણસ ખરા ને અમે ચાર જણા છે હાથે કરીએ. વારાફરતી વારાફરતી અડધા ત્યાં જાય અડધા
ये शॉट अच्छा है, ये शॉट बड़ा है और ये छह रन मिलेंगे। बिल्कुल सामने डाउन द ग्राउंड सीधा छह रन के लिए और स्कोर पहुंच गया 45 रन। पांचवा ओवर प्रगति पर चल रहा है। ये शॉट अच्छा था, बिल्कुल क्रॉस बैटेड ये शॉट खेला था, लेकिन कनेक्शन अच्छा, बिल्कुल बॉटम साइड पे लगा बल्ले के। फील्डर वहां पे मौजूद, लेकिन मात्र वो दर्शक बन के रह गया। ये दर्शनीय शॉट था। अच्छी गेंदबाजी, अच्छी वापसी, अच्छी वापसी शिवचरण के द्वारा। माफ कीजिएगा, संदीप पाटिल गेंदबाज है। 45 45, साढ़े चार ओवर हो चुके हैं।
Required hundred twenty point.
21 के करीब का रिक्वायर रन रेट चलता हुआ। तो हर ओवर में दो छक्के तो कम से कम लगाने होंगे तो 20 रन बटोर सकते हैं, लेकिन एक चौका भी चाहिए उसके साथ। ऑफ स्टंप के बाहर, काफी बाहर वाइड होगी। 46, 46 स्कोर बढ़ता हुआ।
वापस डालनी पड़ेगी इस गेंद को क्योंकि वाइड करार दी गई है। जोसेफ बारह के ऊपर जो स्ट्राइक के ऊपर नजर आ रहे हैं, उड़ाने का प्रयास था, हाफ वॉली, जेन्युइन हाफ वॉली गेंद थी, लेकिन मन बना लिया था स्क्वायर लेग की दिशा में ही खेलेंगे। दूसरा रन लेना चाहते थे, मना किया, रन आउट का मौका कीपर एंड पे, लेकिन बच गए। मौका था रन आउट का कीपर एंड के ऊपर, रन लेना चाहते थे वहां पे राकेश, लेकिन मना किया जोसेफ ने उनको। 47 स्कोर बढ़ता हुआ। इस ओवर की दो गेंदें अभी भी बाकी है। अच्छा ओवर गुजरा है ये भी संदीप के द्वारा। फुलटॉस गेंद बिल्कुल सामने, तीर की तरह सीधा, फील्डर मौजूद है, एक ही रन प्राप्त होगा। 48 रन, 48 रन। एक छक्का जरूर आया था इस ओवर में, लेकिन उसके बाद संभाला है, अच्छी कंट्रोल के साथ गेंदबाजी की है। रन तो है आपके पास, टारगेट काफी बड़ा है, तो ये एक अतिरिक्त जो फायदा है वो मिलेगा गेंदबाज को। 48 रन, आखिरी गेंद इस ओवर की, पांचवें ओवर की। ये शॉट कड़क है, ये शॉट अच्छा है, ये कनेक्शन, ये छह रन वाला शॉट है, छक्का मिला, स्कोर बढ़ गया 54 रन, चार विकेट के नुकसान पे, completing after five over Zenith Warriors. हुए जेनिथ वॉरियर 54 आखिरी गेंद के ऊपर क्या जबरदस्त शॉट खेला, थप्पड़ जैसा जड़ दिया बिल्कुल। क्रॉस बैटेड वो शॉट था, लेकिन गति उतनी थी, लंबाई भी प्राप्त हुई, ऊंचाई भी प्राप्त हुई। शिवचरण दूर प्रयाग कंसारा गेंदबाजी का भार संभालेंगे। पहली बार गेंदबाजी के ऊपर परिवर्तन किया है गेंदबाजी में। अब प्रयाग कंसारा तेरह विकेट है उनके नाम। इकोनॉमी उतना ठीक नहीं है, बारह के ऊपर का इकोनॉमी है। एक थर्ड मैन पॉइंट के साथ अब गेंदबाजी करेंगे। ऑफ स्टंप के बाहर शुरुआत की है, वाइड होगी निश्चित तौर से। अंपायर अनस लहर का इशारा, square leg umpire Naeem Rawat. पचपन रन, 55, पांच ओवर के बाद ग्यारह का औसत चल रहा है। रिक्वायर रन रेट तो बीस के भी ऊपर का है। सीधे बल्ले से पॉइंट में फील्डर को ढूंढ निकाला। बिल्कुल ऐसा लगा जैसे वो फील्डर इस कैच के लिए ही रखा गया था, क्योंकि दो फील्डर मात्र थर्टी यार्ड सर्कल के अंदर थे, थर्ड मैन और पॉइंट फील्डर ढूंढ निकाला। फुलटॉस गेंद के ऊपर विकेट मिला है पचपन के ऊपर, five five four five Zenith Warriors. Fielder Mistry वहां पे खड़े थे, कोई गलती नहीं की उन्होंने, सीधा रेगुलेशन कैच। अच्छी गेंदबाजी, पहले ही ओवर में विकेट दिलाया है प्रयाग कंसारा ने। सत्रह गेंदों में सिक्सटी थ्री, तिरसठ रन चाहिए। सत्रह गेंदों में तिरसठ रन। नए बल्लेबाज सनी, मिड ऑफ सामने खड़ा है, मिड ऑन खड़ा है सामने।
ये उड़ाया है, फील्डर वहां पे मौजूद, अच्छा प्रयास किया। जी हाँ, शॉर्ट ऑफ थोड़ी आगे गिर गई, just short from the fielder, लेकिन चौका बचाया निश्चित तौर से, क्योंकि कई कबार ऐसा क्या होता है जब आप कैच लेने के प्रयास में होता क्या है, गेंद ऊपर से निकल जाती है, लेकिन ये फील्डिंग में ये आपको आपको अंदाजा होना चाहिए। अच्छी फील्डिंग का प्रदर्शन, तीन रन निश्चित तौर से बताए। छप्पन रन, 56, आधी टीम डगआउट में जा चुकी है जेनिथ वॉरियर्स की। यहां से काम काफी मुश्किल हो चुका है अब। एक कोई चमत्कार, एक ऐसी चमत्कारिक पारी इस मैच में वापसी करवा सकती है जेनिथ वॉरियर को, क्योंकि 16 गेंदों का खेल बचा है, बासठ रन चाहिए जीत के लिए। ये शॉट अच्छा है, ये बढ़िया शॉट है, छह रन मिलेंगे पूरे, फ्लैट छक्का फाइन लेग के ऊपर से, what a shot. अच्छी गेंदबाजी बिल्कुल विकेटों के सामने। पिछली गेंद हाफ वाली थी लेकिन थोड़ा लेग स्टंप के बाहर थी, उसकी वजह से कनेक्शन अच्छा हुआ था जोसेफ के बल्ले से, लेकिन इस बार बढ़िया बिल्कुल ब्लॉक हॉल में विकेटों के सामने एलबीडब्ल्यू के पूरे कैंडिडेट बन गए थे। सिक्सटी टू बासठ रन, छठा ओवर चल रहा है ये। चौदह गेंदों में छप्पन रन चाहिए, चौबीस का रिक्वायर रन रेट, चौबीस का ट्वेंटी फोर रन हर ओवर में बनाने। अच्छी गेंदबाजी बिल्कुल जड़ में ये गेंद थी, थोड़ी गति में परिवर्तन भी किया था और पिछली गेंद के हिसाब से ये हाफ वाली गेंद थी, लेकिन बल्ला थोड़ा क्रॉस कर गए, टेढ़ा बल्ला कर गए और विकेट का पतन। बासठ के ऊपर छठा विकेट गिरा है जेनिथ वॉरियर्स का। अब वो काफी मुसीबत में।
सफलता मिली है, अच्छी गेंदबाजी का रिवॉर्ड प्राप्त हुआ है गेंदबाज को। प्रयाग कंसारा आठ रन वैसे तो इस ओवर में आए थे, एक छक्का भी जड़ा था, लेकिन जो बाकी सभी गेंदें डाली ना वो काफी बढ़िया थी। पिछली गेंद भी बिल्कुल विकेटों के सामने थी, इस बार भी थोड़ा गति में परिवर्तन किया, पड़ने के बाद थोड़ी गति कम हुई थी और बिल्कुल राइट ऑन द मनी विकेटों के ऊपर ये गेंद। छठा विकेट गिरता हुआ। इस ओवर की ये आखिरी गेंद होगी छठे ओवर की। तेरह गेंदों में छप्पन रन चाहिए। अच्छी गेंद, डॉट बॉल के साथ ओवर को फिनिश किया। छह ओवर की समाप्ति, बासठ रन छह विकेट के नुकसान पे जेनिथ वॉरियर। बारह गेंदों में छप्पन रन चाहिए। छह ओवर के बाद बासठ रन छह विकेट के नुकसान पे जेनिथ वॉरियर्स। शिवचरण गेंदबाजी के ऊपर आठ विकेट के साथ लीडर बोर्ड में टेबल में टॉप पर है, हाईएस्ट विकेट टेकर टूर्नामेंट की।
સની જ છે ને સ્ટ્રાઇક પર?
दूसरे पायदान के ऊपर जतिन जादव गेंदबाजी में। और रन की बात करें संदीप, धीमी गति की गेंद चकमा दिला, चकमा दिया, वहां पे हवा में गेंद लटकाई थी, फ्लाइट दिया था, लूप दिया था, ये होना चाहिए।
સની જ છે ને?
Change of pace, change of length और मैनिपुलेट करना पड़ता है। ये मानसिक खेल है क्रिकेट का, बल्लेबाज के दिमाग से खेलना पड़ता है। वो तेज गति की अपेक्षा करता है, लेकिन आपको धीमी गति की गेंद डाल के उनको चकाना पड़ता है, जैसे किया इस गेंद के ऊपर। फिर से वही प्रयास, लेकिन इस बार दिशा से भटके, वाइड का इशारा। 63 तिरसठ रन, 63 छह विकेटें गवा चुके हैं जेनिथ वॉरियर्स।
રિક્વાયર્ડ રન રેટ ત્રીસ.
तीस का अब तो रिक्वायर रन रेट जा चुका है, हर ओवर में पांच छक्के चाहिए, नामुमकिन है ये तो। ये पुल शॉट खेला है और चौका जड़ दिया है। ये शॉट कड़क था, ये शॉट अच्छा था और इस चौके की मदद से 67 सड़सठ रन बोर्ड के ऊपर जेनिथ वॉरियर्स।
पानी पानी हो गया।
अच्छी गेंदबाजी, क्या बात है, मजा आ गया। इतनी तेज गति से गेंद निकल गई कि बल्ले का कनेक्शन हुआ ही नहीं। फ्लिक करना चाहते थे, ऐसे बल्ला हाथ में घुमा था ना, ऐसा लगा कि फ्लिक करना चाहते हैं, लेकिन अच्छी तेज गति से गेंद को डाला था शिवचरण ने। सड़सठ रन अभी भी स्कोर रुका हुआ है। ये इनके पास ये एक अच्छी गेंद है। जैसे इस बार कनेक्शन हुआ लेकिन किनारा लग गया, थोड़ी आगे गिर गई विकेट कीपर के। डायरेक्ट थ्रो अगर होता तो रन आउट हो गए थे। और अब विकेट कीपर एंड के ऊपर रन आउट का मौका, लेकिन जी नहीं, प्रयास नहीं किया। 69 उनहत्तर स्कोर बढ़ता हुआ इस दो रन की मदद से। अच्छी गेंदबाजी कर रहे, लगातार गति में परिवर्तन किया है। कठिन सवाल पूछे इस ओवर में शिवचरण ने बल्लेबाज को। फिर से धीमी गति की गेंद, किनारा लगा, definite edge and makes no any mistake behind the wicket by the wicket keeper and the seventh wicket goes down here on 69 for Zenith Warriors.
वाइड, वाइड का इशारा। ये शॉट अच्छा है, कनेक्शन अच्छा है, फील्डर उसके नीचे मौजूद है, देखना होगा कैच आ जाएगा। जी हाँ, आठवां विकेट गिरेगा। 71 इकहत्तर के ऊपर संदीप मौजूद थे वहां पे। ऑन साइड की दिशा में इस बार दूसरा रन लेना चाहते हैं और अच्छी रनिंग बिटवीन द विकेट, दो रन खत्म किए। 73 तिहत्तर रन महज औपचारिकता ही चल रही है इस ओवर में, क्योंकि टारगेट इतना बड़ा सेट किया था 118 रन। सबसे बड़ा हाईएस्ट टोटल इस टूर्नामेंट का जड़ा मराठा वॉरियर्स ने 117 रन, और उसका जो पूरा श्रेय जाता है ना, 63 रनों की पारी खेली थी संदीप ने। रनआउट का मौका है और रनआउट हो जाएंगे। आठवां नौवां विकेट गिरता हुआ 73 के ऊपर रनआउट के रूप में। ऑफ स्टंप के बाहर थोड़ा उछाल मिला था। 73 नौ विकेटें गवाई है। क्या ऑल आउट कर सकते हैं यहां से? एक विकेट बची है, तीन गेंदें बाकी है, दो गेंदें हवा में है, फील्डर से दूर होगी और बेहतरीन तरीके से जी हां मराठा वॉरियर्स ने इस मैच को कॉम्प्रिहेंसिवली जीता है। जी हां, कन्विंसिंग विक्ट्री ये मानी जाएंगी उनकी, क्योंकि कन्विंसिंग इसी वजह से इसके लिए, क्योंकि पहले बल्लेबाजी में अच्छा प्रदर्शन, तुषार व्यास इंप्रोवाइजेशन करके खेलना चाहते थे, रन नहीं लेंगे, नहीं लेंगे जी हाँ। तो इस मुकाबले को यहां पे खत्म किया है और 43 43 रनों से इस मैच को कॉम्प्रिहेंसिवली कन्विंसिंगली जीता है मराठा वॉरियर्स की टीम ने। पहले बल्लेबाजी की 117 रन बॉल के ऊपर जड़े, 63 रनों की बेहतरीन पारी खेली संदीप पुरोहित ने, उनकी वजह से 117 रन 118 रन जब बनाने थे तो उसके रिप्लाई में मात्र वेट वेट 43 रनों से इस मैच को जीत लिया। तो अब मराठा वॉरियर्स और नीरव सेमीफाइनल दूसरा माना जाएगा, उन दोनों के बीच में होगा।
જમી લઈએ ને આપણે.
ચાલ માઈક પેલું કર લે, તને જોઉં તું કેવું બોલે, આવડે કે નહીં, કે નલ્લો પોયરો જ હજુ બી.
चलो। स्कोरर कहाँ गया? Umpire just wait. Maratha warriors જમવાના બાકી હોય તો આવી જજો પ્લીઝ. મરાઠા વોરિયર્સમાં જે પણ કઈ અને ટ્વેલ્થ मैन पहले आएगा, ट्वेल्थ मैन कंपलसरी यहाँ पे चाहिए।
प्लेइंग इलेवन आई ट्वेल्थ मैन बने टीम ना
મરાઠા વોરિયર્સમાં એક ચેન્જીસ છે પ્લેઇંગ ઇલેવનમાં.
अंपायर थोड़ा इंतजार करिएगा प्लीज, जस्ट वेट। स्कोरर यहाँ पे, स्कोरर यहाँ पे सब कंफर्म कर रहे हैं, प्लेइंग इलेवन वगैरह सब, तो थोड़ा आपको मैं रोकना चाहूंगा।
अच्छी गेंदबाजी, बढ़िया गेंदबाजी का प्रदर्शन। दो सलामी बल्लेबाज संदीप पुरोहित और शिवचरण। पहला मैच बहुत ही बढ़िया रहा था। संदीप पुरोहित के लिए 63 रनों की पारी के लिए थी, तो अच्छे लय में है, अच्छे फॉर्म में है। टॉस जीता मराठा वॉरियर्स ने और बैटिंग का फैसला है उनका। हाँ बिल्कुल जड़ में यॉर्कर वाली ये गेंद थी, बैकफुट पे गए, सामने लॉन्ग ऑन की दिशा में फील्डर मौजूद, मात्र एक ही रन प्राप्त होगा। अच्छी गेंदबाजी, जी हाँ, ऑफ स्टंप के बाहर सफल करके खेलने का प्रयास था लेकिन नाकामयाब रहे। ओवर की समाप्ति, पहले ओवर की समाप्ति पे मराठा वॉरियर्स का स्कोर है दो रन बिना किसी विकेट के नुकसान पे। क्वालिफायर टू सेमीफाइनल माना जाएगा, दूसरा सेमीफाइनल कहा जाएगा तो भी कम नहीं, क्योंकि ये नॉकआउट मुकाबला, जो टीम हारेगी बाहर का रास्ता नापेगी। और फाइनल में चॉकलेट वॉरियर्स की टीम इंतजार कर रही है कि दोनों में से कौन सी टीम आएगी, क्योंकि क्वालिफायर वन वो जीत चुकी है और अपने आप को प्रस्थापित कर चुकी है फाइनल में। तो ये डू और डाई मुकाबला, must win condition. Nirav eleven qualifier one हार के आई है तो उनको मालूम है जीत का महत्व क्या होता है। और मराठा वॉरियर्स कॉम्प्रिहेंसिवली कन्विंसिंगली वो मैच जीता था एलिमिनेटर, तो उनके हौसले काफी बुलंद, उनका form top of the condition पे है। ऑफ स्टंप के बाहर ये स्क्वायर ड्राइव के अंदाज में मिस फील्डिंग, एक रन प्राप्त होगा। बिल्कुल सीधा फील्डर को ढूंढ निकाला था मिड ऑफ और कवर के बीच में।
ये शॉट अच्छा है, क्रॉस बैटेड शॉट, गल गैप में है तो चौका मिलेगा। आउटफील्ड बहुत ही तेज है, बढ़िया शॉट और ये वेलकम मैक्स बाउंड्री आती हुई। इस ओवर में जरूरत थी एक बड़े शॉट की। पहला चौका आता हुआ, पारी का पहला चौका मराठा वॉरियर्स के लिए। ये शॉट अच्छा था, ऑफ स्टंप के बाहर वैसे गेंद जा रही थी, उछाल कम था उसकी वजह से हाफ वॉली बन गई। कनेक्शन इतना बढ़िया हुआ कि देखते ही बनता था। चौका मिला, गैप था वहां पे स्क्वायर लेग और मिड विकेट के बीच में। फुलटॉस गेंद कलाइयों के सहारे मोड़ा है, मिस फील्डिंग। दूसरा रन लेना चाहेंगे, मना किया, शिवचरण ने मना किया। संदीप चाहते थे दूसरा रन लेना, लेकिन अच्छी सोच, क्योंकि रन आउट नहीं होना चाहेंगे। ये मैच काफी इंपॉर्टेंट है दोनों टीमों के लिए, डू और डाई मुकाबला है, must win condition. Maratha Warriors की टीम एक मैच ऑलरेडी जीत चुकी है, बल्लेबाजी अच्छी है उनके पास। आठ रन। ये हवा में है लेकिन फील्डर से काफी दूर है, नो मैंस लैंड में गेंद गिरेगी। दूसरा रन लेना चाहेंगे, मना किया, एक ही रन मात्र प्राप्त होगा। ज्यादा हवा में चली गई, नई गेंद है ना तो थोड़ी दिक्कत होगी, उतनी ठीक तरीके से बल्ले पे आएगी नहीं। और अगर देखा जाए तो गति भी थोड़ी कम थी इस गेंद के ऊपर, उसकी वजह से जहां ट्रैवल करनी चाहिए गेंद उतनी ट्रैवल करी नहीं। नौ रन स्कोर बढ़ता हुआ, दूसरा ओवर प्रगति पर चल रहा है। किनारा लगा है वहां पे, फील्डर से काफी दूर, अच्छा प्रयास पॉइंट की दिशा में, मिस फील्डिंग हुई लेकिन प्रयास के पूरे नंबर मिलेंगे और वहां पे चौका रोका है। निश्चित तौर से दो रन बचाए, निश्चित तौर से अपनी टीम के लिए दो रन बचाए पॉइंट की दिशा में। अमूमन आसान नहीं होता क्योंकि वहां पे वो जो एरिया होता है ना, गेंद कट लगती है और थोड़ा कांटा बदल लेती है। हवा का रुख अब ग्राउंड के ऊपर चलता हुआ, विकेट कीपर की ओर हवा का रुख है, लगातार बदलता हुआ। ये काफी असर डालता है ये जो हवा का रुख होता है। इस बार बेहतरीन शॉट हवा में खेला, नो मैंस लैंड में गेंद गिरेगी, one bounce straight into the fence. इस बार लॉन्ग लेग की दिशा में चौका जड़ दिया। चार रन की मदद से स्कोर बढ़ता हुआ पंद्रह रन। गेंद के ऊपर एक बढ़िया शॉट खेला था, इंप्रोवाइज किया था, स्वीप माना जाएगा वो शॉट। किनारा वैसे लगा था बल्ले का ऊपरी किनारा, लेकिन ट्रैवल अच्छी तरीके से कर गई। हवा का रुख था उसी दिशा में, उसका फायदा उठाया बल्लेबाज ने। फार एंड से अब केयूर राउंड द विकेट, सीधे बल्ले से शॉट खेला है, डाउन द ग्राउंड सामने लॉन्ग ऑफ की दिशा में। एक रन आसानी से प्राप्त होगा, दूसरा रन लेना चाहते हैं, मना किया, जी नहीं मना किया, और सिंगल की मदद से स्कोर बढ़ता हुआ अब सोलह रन। राउंड विकेट शुरुआत की है केयूर ने। वैसे भी अमूमन वो राउंड विकेट डालना पसंद करते, कोई भी गेंदबाज हो, बल्लेबाज कोई भी हो, राइट हैंड हो या लेफ्ट हैंड हो, वो राउंड विकेट पसंद है उन्हें आना। फुलटॉस गेंद हल्के हाथों से जेंटली पुश किया है, दूसरा रन लेना चाहते हैं, फील्डर दूर है वहां पे, लेकिन नहीं लेंगे और मिसफील्ड की वजह से मिलेगा ये, कलेक्ट नहीं कर पाए वहां पे गेंदबाज थ्रो को। अठारह रन, दो रन की मदद से अब स्कोर बढ़ता हुआ।
तीसरा ओवर प्रगति पर यह चल रहा है। संदीप पुरोहित चौदह के ऊपर खेल रहे हैं, ये सबसे अच्छी बात, विकेट कोई भी नहीं गिरा। संदीप इन्फॉर्म प्लेयर है। रिवर्स स्वीप खेला था लेकिन कनेक्शन हुआ नहीं, थोड़ी गति कम थी और पड़ने के बाद थोड़ी नीची रही। जै, जैसे विक, विकेट कीपर ने जिस हाइट के ऊपर उस गेंद को कलेक्ट किया ना, वो अगर वो आप देख सकते हैं कि उछाल थोड़ा कम था, लैक ऑफ बाउंस वहां पे। और अगर आप अगर आप रिवर्स स्वीप खेलते हैं तो थोड़ी गति भी चाहिए और थोड़ा उछाल भी चाहिए, तभी middle of the bat connection होगा। वो इसलिए मारना चाहते हैं कि पॉइंट अंदर है, कवर अंदर है। हल्के हाथों से इस बार जमीन के सहारे खेला है, जानबूझ के इंटेंशनली ये शॉट खेला है। दूसरा रन लेना चाहते थे, मना किया। अच्छी फील्डिंग अच्छी हो रही है जी हाँ, जहां एक दो एक रन आ रहे उसको दो रन में कन्वर्ट करने के प्रयास बैट्समैन कर रहे हैं लेकिन हो नहीं पा रहे। तीन गेंदों के अगर तीन छक्के लगाएंगे तो विलास पाटिल ऑनर है मराठा वॉरियर्स के, उनके द्वारा एक हजार रुपये मिलेंगे। तीन गेंदों के ऊपर तीन छक्के, ऑनर विलास पाटिल, उनके द्वारा एक हजार एक रुपये मराठा वॉरियर्स के बल्लेबाज के लिए। आगे आए, कदमों का इस्तेमाल किया, पॉइंट की दिशा में सीधा फील्डर को ढूंढ निकाला, रनआउट का मौका बच गई। जी नहीं, फील्डिंग अच्छी, बिल्कुल फील्डर को ढूंढ निकाला, आगे आए, कदमों का इस्तेमाल किया, लेकिन बल्लेबाज चतुर, गेंदबाज काफी चतुर, उसने, उसने देखा था। ओवर एक एक गेंद बाकी है अभी। जी हाँ, पिछली गेंद की बात कर रहा था कि जो कदमों का इस्तेमाल किया था और गेंदबाजी बहुत ही बढ़िया, ऑफ स्टंप के बाहर गेंद डाल दी तो थोड़ा ज्यादा एक्सटेंशन प्राप्त करना पड़ा बल्लेबाज को। अगर जगह पे से खेलते तो ये फुल टॉस गेंद हो सकती थी। इस ओवर की आखिरी गेंद 19 रन, खामोश रखा है दोनों बल्लेबाजों को अब तक तो। रिवर्स अटेम्प्ट फुल टॉस गेंद को फील्डर है वहां पे, कोई गलती नहीं करेंगे। पहले विकेट का पतन होता हुआ और ये बड़ा विकेट प्राप्त हुआ है शिवचरण का। जी हाँ, ये सलामी जोड़ी काफी खतरनाक है मराठा वॉरियर्स के, लेकिन इस बार ज्यादा खतरा पैदा करे उससे पहले ही शिवचरण को चलता कर दिया। तीन ओवर के बाद 19 रन, एक विकेट के नुकसान पे मराठा।
तीन ओवर के बाद 19 रन। शॉट अच्छा, ये शॉट कड़क है, ये शॉट पूरे छह रन देने वाला है। किसी की ग्राउंड के ऊपर ये छक्का जाएगा, 80 मीटर के करीबन ये छक्का होगा। तीन गेंदों के ऊपर तीन छक्के अगर लगाएंगे तो विलास पाटिल के द्वारा एक हजार रुपये का इनाम है मराठा वॉरियर्स के बैट्समैन के लिए।
हल्के हाथों से ही अच्छी गेंद, दूर है फील्डर काफी, दूसरे रन लेने का मौका है, मना किया। अच्छा तालमेल, अच्छी रनिंग बिटवीन द विकेट दोनों के बीच में। पहला रन तो तेजी से भागे थे, पहली गेंद के ऊपर जो छक्का आया ना वो बहुत ही बढ़िया था। हाफ वॉली बिल्कुल ये गेंद थी, लेकिन अमूमन आसान नहीं होता क्योंकि वो जो एरिया होता है काउ कॉर्नर वाला वो काफी लंबा होता है, उसके ऊपर से ये छक्का जड़ा और ओवर के पहले ही गेंद में छक्का, तो फिर गेंदबाज थोड़े दबाव में। Jatin Jadhav highest wicket taking में दूसरे पायदान के ऊपर है, शिवचरण पहले नंबर पे है विकेट में। कट किया है इस बार, नजाकत भरा ये शॉर्ट फील्डर उसके पीछे भाग रहे हैं लेकिन रोक नहीं पाएंगे क्योंकि आउटफील्ड इतना तेज है ना, बिल्कुल ईडन गार्डन वानखेड़े वाला आउटफील्ड ये। और चौका मिलेगा, रन हो गए तीस रन। के वहां पे फील्डर, लेकिन उसको बीट किया। ये अपने आप में बेहतरीन शॉट, नजाकत भरा शॉट ये। तीस रन हल्के हाथों से सीधे बल्ले से कवर की दिशा में एक रन के लिए शॉट को खेला है। इकतीस रन। अब यहां से पारी रफ्तार पकड़ेगी। पहले तीन ओवर में जहां उन्नीस रन थे, इस ओवर में ग्यारह रन तो बन चुके हैं और दो गेंद अभी भी बाकी है इस ओवर की, तो बड़ा ओवर बनाना पड़ेगा, टारगेट बड़ा खड़ा करना पड़ेगा आप। और बल्लेबाजी बहुत ही बढ़िया है इनके पास। बड़ा शॉट खेलने का प्रयास था स्क्वायर लेग के ऊपर से, लेकिन इस बार थोड़ी बैक ऑफ लेंथ गेंद थी ये, उतनी जेन्युइन हाफ वॉली नहीं थी, लेग बाई का इशारा, जेन्युइन हाफ वॉली नहीं थी ये कि आप स्क्वायर लेग के ऊपर से उड़ा सके। और अब स्कोर इस एक रन की मदद से बत्तीस रन इस ओवर की आखिरी गेंद। बत्तीस रन इस ओवर की आखिरी गेंद अच्छी तरीके से खत्म करना चाहेंगे। ओवर अच्छा गुजर रहा है ये मराठा वॉरियर्स के लिए। बड़ा शॉट यहाँ पे भी चाहेंगे संदीप पाटिल।
अच्छा शॉट डाउन द ग्राउंड, बिल्कुल सीधा, और एक ही रन प्राप्त होगा। चार ओवर की समाप्ति हो चुकी है। चार ओवर के बाद थर्टी थ्री, तैंतीस रन एक विकेट के नुकसान पे। तीन लगातार चौके भी लगाएंगे ना मराठा वॉरियर्स के कोई भी बल्लेबाज तो पांच सौ रुपये विलास पाटिल के द्वारा मिलेंगे, और छक्के लगाएंगे तीन तो हजार रुपये मिलेंगे विलास पाटिल के द्वारा, वो भी ऑनर है मराठा वॉरियर्स के। तैंतीस रन चार ओवर की समाप्ति के बाद आठ दशमलव पच्चीस के औसत से रन बने हैं। गेंदबाजी अच्छी मानी जाएगी क्योंकि आठ के करीबन अगर इकोनॉमी है आठ ओवर के मैच में तो ये अच्छी इकोनॉमी मानी जाती है। अच्छी गेंदबाजी का प्रदर्शन सभी गेंदबाजों के द्वारा नीरव इलेवन के। दो ओवर में छह रन दिए केयूर वेजपरा ने। ये शॉट बिल्कुल सामने खेला है तो निश्चित तौर से रन मिलेंगे। कितने मिलेंगे? चार रन। बेहतरीन शॉट खेला बिल्कुल सामने दिशा में, साइड स्क्रीन की दिशा में, हाफ वॉली गेंद थी ऑफ स्टंप के बाहर, मौका था और चौका जड़ा। सैंतीस रन चौके की मदद से। रूम था ऑफ स्टंप के बाहर, हार्ड स्लैश किया है, ये भी चौका मिल जाएगा। काफी तेज गति से ये गेंद निकल गई थी, ऑफ स्टंप के बाहर रूम था, स्लैश किया बिल्कुल तेज, बल्ला जो घुमा था ना उसका जो स्पीड था ना वो देखते ही बन गया था कि चौका मिलेगा। इकतालीस, इकतालीस।
तीन गेंदों के ऊपर तीन चौके लगाए गए तो पांच सौ रुपए का इनाम है विलास पाटिल के द्वारा। दो चौके तो जड़ चुके हैं दो गेंदों में। ये, ये अच्छी गेंद है, इंप्रोवाइज करने का प्रयास था, ऑफ स्टंप के बाहर हटे, बैकफुट पे गए, लेकिन काफी तेज गति से बल्ला घुमा दिया। कई कबार बल्ले का स्पीड इतना तेज हो जाता है ना कि कनेक्शन कई बार कबार नहीं होता, क्योंकि उसके सामने आपको गेंद की गति भी देखनी पड़ती है। ये इस बार गेंद की गति को भांपने में नाकामयाब रहे और मात्र एक ही रन प्राप्त हुआ। 42, 9 रन आ चुके हैं पहली तीन गेंदों के ऊपर। ये ओवर बड़ा बनाया जा सकता है, एक्सेलरेट करना पड़ेगा पारी को। सामने भी टीम काफी तगड़ी है फील्डिंग वाली, उनके पास भी बल्लेबाजी बहुत ही बढ़िया है। अच्छी गेंदबाजी, बिल्कुल जड़ में यह गेंद थी, कठिन सवाल था ये। हाफ वॉली वैसे तो मानी जाएगी, लेकिन हल्के हाथों से खेलना पसंद किया, क्योंकि इस ओवर में देखा जाए तो संदीप पाटिल अच्छे लय में लग रहे हैं। दो चौके जड़ चुके हैं, तो पुरोहित ने समझा कि उनको स्ट्राइक पे लाया जाए पाटिल को। ये उछाली और गेंद गई सीधी सीमा रेखा के ऊपर, छह रनों के लिए बेहतरीन ये हाफ वॉली गेंद थी, उसको सही नसीहत दी, छक्के में उसे तब्दील किया, स्कोर बढ़ता हुआ 49 द्वारा एक हजार एक रुपए दो गेंदों के ऊपर दो छक्के जड़ दिए हैं। ऑनर है टीम के मराठा वॉरियर्स के। रन 55, 55 रन, दो गेंदों के ऊपर दो छक्के, ऑनर विलास पाटिल के द्वारा एक हजार रुपए का इनाम। जी किसको जाएगा? संदीप पाटिल। दो गेंदों में दो छक्के जड़ दिए, दोनों स्क्वायर लेग के ऊपर से। पहली हाफ वाली गेंद थी, ऑफ स्टंप के बाहर गए और एक बढ़िया पुल शॉट खेला। उसके बाद उतनी हाफ वाली थी नहीं, गुडलेंथ के ऊपर टप्पा खाई थी, लेकिन कनेक्शन जो हुआ ना वो काबिले तारीफ था। बल्ले का जो स्पीड उनका है ना वो मजा आता है देख के। अगर रडार में गेंद आ गई ना तो छक्के के लिए रुकती नहीं है।
पचपन रन तीन ओवर में जहां मात्र 19 रन बने थे। अब बाकी के दो ओवर में, जो पिछले दो ओवर में देखा जाएगा, 36 रन आए हैं। तीन ओवर में 19, उसके बाद दो ओवर जो डाले उसमें 36 रन और स्कोर 11 की औसत से 55 रन पांच ओवर की समाप्ति के बाद। पाटिल 26 के ऊपर, पुरोहित 23 के ऊपर।
કઈ નહીં, સંદીપ છે પાટીલ તો હું જાઉં ને ટેન્શન.
पे जो स्पॉन्सर है और ऑनर भी है टीम के, मराठा वॉरियर्स के।
સ્પોન્સર હજાર આપી દીધા ભાઈ મિહિર.
ये हवा में गेंद है, ज्यादा ऊपर चली गई है, फील्डर उसके नीचे मौजूद, देखना होगा विकेट मिलेगा। ड्रॉप चांस, ड्रॉप चांस और चौका मिल गया, चौका मिल गया। तीन चौके के ऊपर 500 रुपए का इनाम है।
આપણે આપવાના એટલે આપવાના આપણા પ્લેયરને.
जी नहीं जी, रोका है वहां पे, अच्छी फील्डिंग का प्रदर्शन। ये मौका था, ये बड़ा शॉट हवा में ज्यादा खेल गए थे, मौका बना था वहां पे। ऑप्शन के बाहर काफी तेज गति से कट किया है, चौका इस बार प्राप्त होगा। बेहतरीन शॉट ये मान गए, अपर कट, ये इसके ऊपर ताकत पूरी थी और चौके की मदद से स्कोर 62 रन। 26 के ऊपर संदीप पाटिल, ये किनारा लगा वहां पे, एक रन मिल सकता है, डायरेक्ट थ्रो होगा तो भी वापस पहुंच गए थे। अच्छी गेंदबाजी, अच्छी गेंदबाजी। दो जो शॉट जड़े ना, वो एक कैच छोड़ा, वो काफी
મારવા દે.
जो कैच छूटा उसके बाद वो कैच छूटा था किसका, पुरोहित का। खतरनाक बल्लेबाज है, पहली मैच में 63 रन बनाए थे। अच्छी गेंदबाजी, अच्छी गेंदबाजी, बिल्कुल ब्लॉक होल में वाइड यॉर्कर ये गेंद थी, खोद के निकालना पड़ा इस गेंद को। 64 64 रन।
કમલેશભાઈ
મારો ભાઈ એક જ ભાઈ છે કે?
નહીં તો આપણો ભાઈ છે. મને એ કે નહીં આવે એમ.
अच्छी गेंदबाजी, जी हाँ बढ़िया गेंदबाजी,
ભાઈ પર વિશ્વાસ નહીં થતો મને હવે.
एक चौका जरूर आया, लेकिन इस ओवर में विकेट भी मिल सकता था अगर वो कैच न, अगर नहीं छोड़ते तो। उसके तुरंत बाद ही एक चौका जड़ा, लेकिन उसके बाद वापसी अच्छी की। तीन गेंदों के ऊपर आखिरी मात्र सिंगल ही आए हैं।
કૈલાસ તરફથી.
फुलटॉस गेंद हवा में है और फील्डर वहां पे मौजूद है। इस बार गलती नहीं करेंगे, विकेट का पतन यहाँ पे होता हुआ आसान नहीं होता इस प्रकार का कैच लेना, लेकिन इस बार संदीप पुरोहित को चलता किया एक अच्छे कैच के तहत। कंपलसरी ट्वेल्थ मैन चाहिए।
અહીંયા છે ભાઈ બધા
छह ओवर की समाप्ति के बाद 65 पैंसठ रन दो विकेट के नुकसान पे। दीपक पाटिल अगले नए बल्लेबाज, दीपक पाटिल, दो भाई संदीप पाटिल और दीपक पाटिल बीच मैदान में, अब दो भाई की जोड़ी।
ઓનર આઇકોન.
गेंदबाजी की अगर बात करें, टंडेल प्रियांक एक ओवर में 10 रन, आखिरी ओवर उन्होंने डाला, एक विकेट प्राप्त हुआ उस ओवर में और वो जरूरी था विकेट यहाँ पे लेना नीरव के लिए, नीरव इलेवन की टीम को, क्योंकि काफी खतरनाक लग रहे थे संदीप पुरोहित।
નીરવ
पिछली मैच में भी बेहतरीन पारी खेली थी, 50 के ऊपर 63 रन बनाए थे और संदीप पाटिल के साथ बढ़िया साझेदारी हो रही थी उनकी। 47, 46 रनों की साझेदारी इन दोनों के बीच में, उसे तोड़ा प्रियांक टंडेल ने, एक अच्छा कैच लिया डीप में।
वाइड के साथ शुरुआत की है इस ओवर में। जतिन जादव वाइड के साथ और वाइड की मदद से स्कोर 66 रन, छियासठ रन। हवा में गेंद है, फील्डर वहां पे भी मौजूद है, इस बार कोई गलती नहीं करेंगे। दो ओवर में लगातार दो विकेटें, पिछले ओवर में भी विकेट मिला था प्रियांक को, इस बार जतिन को भी विकेट मिला है। तो छियासठ के ऊपर तीसरा विकेट गिरता हुआ मराठा वॉरियर्स का। शैलेश कदम अगले नए बल्लेबाज, उनके लिए इनामी राशि है। Vilas Patil income tax sponsor, उनकी ओर से अगर पूरे ओवर में तीन चौके भी लगाए गए ना तो एक हजार एक रुपये मिलेंगे विलास पाटिल के द्वारा। ये शॉट अच्छा है, हवा में है, फील्डर वहां पे मौजूद, लेकिन दर्शक बनके रह गए, छक्का होगा। जी हाँ, बेहतरीन शॉट। 72 के लिए एक और घोषणा है, तीन गेंदों के ऊपर लगातार तीन छक्के जड़िए और टीम के ऑनर विलास पाटिल उनके द्वारा एक हजार एक रुपये। संदीप पाटिल के लिए इनाम, तीन गेंदों में तीन छक्के, पहला जड़ चुके हैं। अड़तीस के ऊपर अपने निजी स्कोर पे पहुंच गए हैं, बारह गेंदों में अड़तीस।
हवा में बिल्कुल सामने की दिशा में फील्डर उसके नीचे मौजूद है, लेकिन जी रोका है, रोका है बिल्कुल, क्योंकि हवा के विपरीत वो शॉट खेला है। हवा का जो रुख चल रहा है ना वो कमेंट्री बॉक्स की ओर चल रहा है, उसकी वजह से ये गेंद ज्यादातर हवा में लग गई, उसकी वजह से जो गति होनी चाहिए ना वो प्राप्त नहीं हुई। ये भी काफी कुछ असर करता है क्रिकेट में कि जो हवा का रुख है किस दिशा में चल रहा है वो भी देखना पड़ता है। 74 चौहत्तर रन, मौका था वहां पे कैच का, ले सकते थे क्योंकि काफी देर तक गेंद हवा में थी। एक चांस माना जाएगा, ये जीवनदान मिला है। फुलटॉस गेंद, फील्डर मौजूद है डीप में, एक ही रन मात्र प्राप्त होगा क्योंकि तेज गति से चली गई थी फील्डर के पास गेंद। शैलेश कदम स्ट्राइक के ऊपर अब
છગ્ગા પર છગ્ગા પર પાંચસો એક.
75, शैलेश कदम छक्के के ऊपर 500 रुपये विलास पाटिल के द्वारा शैलेश कदम के लिए। सातवां ओवर चल रहा है।
જવા દે ને લોડા.
75 सामने की दिशा में फील्डर मौजूद है डीप में, एक ही मार देखना चाहिए, चौका रोका है, रोका है। अच्छी फील्डिंग का अच्छा प्रेजेंस ऑफ माइंड वहां पे दिखाया। That's a brilliant piece of timing at to the fielding. Deep में लॉन्ग ऑफ के ऊपर फील्डर मौजूद थे, अच्छे समय पे सही वक्त पे जंप लगाया। ये होना चाहिए, जंप टू परफेक्शन और टाइम टू परफेक्शन, ये होना चाहिए। 77 77 रन।
આ જ ઓવર માટે હે ખાલી શૈલેષ કદમ.
शैलेश कदम अभी भी उनके लिए इनाम मौजूद है, छक्के के ऊपर 500 रुपये विलास पाटिल के द्वारा। एक गेंद बाकी है इस ओवर की। ये छक्का जड़ा है सामने की ओर और 500 रुपये जी हाँ जमा हो गए हैं शैलेश कदम के लिए। इसी ओवर में ये ऑफर था उनके लिए।
अंगात भरलंय वार.
500 रुपये आपके जमा हो गए हैं विलास पाटिल।
शैलेश कदम के लिए अभी भी इनाम मौजूद है, 501 रुपये विलास पाटिल के द्वारा, छक्के के ऊपर 500 रुपये। 83 रन, तिरासी रन 7 ओवर की समाप्ति के बाद। अब गेंदबाजी के ऊपर टंडेल प्रियांक, पहले ओवर में 10 रन।
પિંટાને અપાઈ ગયા હજાર રૂપિયા. બે બોલમાં બે છક્કા.
केयूर वेजपारा बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी, गेंदबाज अच्छे रहे आज।
કેટલો હતો?
चलिए अच्छी गेंद, ऑफ स्टंप के बाहर वाइड यॉर्कर गेंद थी, सामने लॉन्ग ऑफ के ऊपर फील्डर मौजूद, लॉन्ग ऑन की दिशा में फील्डर मौजूद था, एक ही रन मात्र मिलेगा। अच्छी गेंदबाजी शुरुआत की है इस ओवर में टंडेल प्रियांक ने। पहला ओवर भी वैसा अच्छा रहा था, मात्र 10 रन आए थे, अच्छे से खत्म करना चाहेंगे और लेकिन विकेट काफी हाथ में है दोनों सेट बल्लेबाज, खास करके संदीप पाटिल 42 के ऊपर खेल रहे हैं, नाबाद 15 गेंदों में। शैलेश स्ट्राइक के ऊपर, वाइड का इशारा अंपायर का, काफी दूर होगी। नईम रावत अंपायर और स्क्वायर लेग अंपायर अनस लहर।
પચાસ રન મારી
छक्के के ऊपर अभी भी 501 रुपए का इनाम है शैलेश कदम के लिए। पिंचासी पचासी रन, 85 रन।
સો થવા જોઈએ.
सीधे बल्ले से इस बार पॉइंट की दिशा में गेंद जा रही है, फील्डर वहां पे मौजूद है, एक ही रन लेना चाहते हैं और स्ट्राइक के ऊपर अब संदीप रहेंगे। 86 सिंगल की मदद से अच्छा ओवर गुजर रहा है, 2 रन मात्र अब तक इस ओवर में आए। ये गेंद हवा में है, फील्डर कोई मौजूद नहीं है, काफी दूर गिरेगी, देखना होगा कितने रन मिलेंगे। रोका है, अच्छी फील्डिंग का प्रदर्शन, निश्चित तौर से, निश्चित तौर से 2 रन बचाए, अच्छी फील्डिंग का प्रदर्शन, ये प्रेजेंस ऑफ माइंड होना चाहिए। That's a brilliant piece of fielding. सभी फील्डरों ने आज बहुत ही बढ़िया, नीरव इलेवन के सभी फील्डरों ने बढ़िया फील्डिंग का प्रदर्शन किया है, कई जगह पे रन रोके हैं, कैच भी अच्छे लिए हैं। अच्छी गेंदबाजी, फॉलो किया इस बार बल्लेबाज को, क्योंकि पहले से जान चुके थे कि संदीप ऑफ स्टंप के बाहर ही आके खेलने का प्रयास करेंगे, थोड़ा प्रेडिक्टेबल हो गए थे संदीप पाटिल वहां पे, उसकी वजह से फॉलो किया प्रियांक ने उनको ऑफ स्टंप के बाहर।
કરે ને અહીંયા બી આના ફિલ્ડિંગ આવે ને કે વિકેટ પર
और 89 नवासी रन, वाइड का इशारा, काफी दूर, बल्लेबाज से काफी दूर, और इस वाइड की मदद से स्कोर 90 रन, 90 पहुंचता हुआ। दो गेंदें अभी भी बाकी है इस ओवर की, और शैलेश कदम के लिए इनामी राशि अभी भी मौजूद है 501 रुपये का विलास पाटिल के द्वारा। एक छक्का जड़ चुके हैं, 500 कमा चुके हैं। अच्छी गेंदबाजी, अच्छी सोच। वैसे भी पिछली गेंद के ऊपर भी वही सोच थी कि बल्लेबाज से दूर रखा जाए और उसकी वजह से वो वाइड हो गई थी उस चक्कर में, लेकिन इस बार सही टप्पा पकड़ा है, बिल्कुल वाइड लाइन के ऊपर, वाइड यॉर्कर, किनारा लगा, डेफिनेट एज, आगे आगे कदमों का इस्तेमाल करके खेलने का प्रयास, बैक ऑफ लाइन गेंदबाजी थोड़ी ऊपर की और किनारा लगा, कोई गलती नहीं की विकेट के पीछे विकेट कीपर हेमंत ने। और 8 ओवर की समाप्ति होते हुए 90 रन, 90 रन बॉल के ऊपर जड़ चुके, 4 विकेट के नुकसान पे। और 45, 45 रनों की पारी खेली संदीप पाटिल ने और 27 रन बनाए संदीप पुरोहित ने। संदीप पाटिल और शैलेश कदम यहाँ पे आएंगे, संदीप पाटिल और शैलेश कदम यहाँ पे आएंगे, अपनी इनामी राशि पहले लेके जाइए। तो अब हम बात करेंगे इस मैच की, जो लेखा जोखा समरी देखेंगे। टॉस जीता था वैसे मराठा वॉरियर्स ने, अच्छा साबित हुआ टॉस, पहले बल्लेबाजी करके 90 रन बॉल के ऊपर लगा दिए। संदीप पुरोहित इनफॉर्म प्लेयर 27 रन बनाए और संदीप पाटिल 45 रन नाबाद 17 गेंदों में 3 छक्के शामिल। और शैलेश कदम अंत में 9 रन बना के आउट हुए। 91, 91 रन का टारगेट सेट किया है। टंडेल प्रियांक इनको 2 विकेट प्राप्त हुए। केयूर वेजपरा 2 ओवर 6 रन 1 विकेट उनको मिला। जतिन जाधव 1 विकेट उनको प्राप्त हुआ। संदीप पाटिल और शैलेश कदम ऑनर यहाँ पे आपको विलास पाटिल जिनके द्वारा आपके लिए इनामी राशि है, प्लीज पहले यहाँ पे आएंगे। संदीप पाटिल और शैलेश कदम।
পাল্লা থাকে যদি সিটি গলে চ্যান।
या तो फिर सत्तर के अंदर, तो एक हजार एक रुपये आपके ऑनर विलास पाटिल के द्वारा एक हजार एक पूरी टीम को प्राप्त होंगे।
जिससे ठंड न।
What a way, what a way to start off the inning. छक्के के साथ शुरुआत की है, क्या बात है। हाफ वाली गेंद को लॉन्ग ऑन के मिड विकेट के ऊपर से छक्का जड़ दिया। ये लगातार दो गेंदों के ऊपर दो बड़े छक्के, क्या बात है। इनाम भी यहाँ पे गुलाब भाई सोनकर के द्वारा है। अगर तीन छक्के या तो तीन चौके भी जाते हैं ना तो 500 रुपए का इनाम गुलाब भाई सोनकर के द्वारा मिलेगा। किसी भी बल्लेबाज यहाँ पे तो केयूर वेजपरा ने अपना हुनर दिखा दिया है। दो गेंदों के ऊपर दो बड़े छक्के, क्या बात है।
इस ओवर में अगर तीन विकेट लेते हैं तो एक हजार एक रुपया विलास पाटिल के तरफ।
गेंदबाज के लिए भी इनाम रौनक मिस्त्री। तीन विकेट अगर चटकाएंगे इस ओवर में, चार गेंदें बाकी है, तीन विकेट अगर ले लेते हैं ना तो एक हजार रुपये विलास पाटिल के द्वारा।
विलास पाटिल।
બસ હવે અનાઉન્સમેન્ટ વધારે નહીં કરાવો, લાઈવ કોમેન્ટ્રી ચાલે.
बढ़िया बढ़िया वापसी वहां पे दो गेंदों पे दो छक्के भले आए, लेकिन वैसे भी ये सोच अच्छी है। दो बड़े शॉट आपके पास अगर आ चुके हैं, दो बड़े छक्के लग चुके हैं, तो उसके बाद स्ट्राइक रोटेट करना ये क्लेवर क्रिकेट माना जाता है। एक रन के साथ अपना स्ट्राइक चेंज कर दीजिए, नए बल्लेबाज को स्ट्राइक पे लाइए। भविन पटेल सलामी बल्लेबाज के तौर पे केयूर का साथ निभाने आए हैं। रौनक मिस्त्री पहली दो गेंदों के ऊपर क्या शॉट जड़े, 75 80 मीटर के बीच का वो छक्का होगा, वो दोनों छक्के।
એક ઓવર તો એના કેટલા?
पाँच सौ एक।
કોના
गुलाब भाई।
हल्के हाथों से फ्लिक किया है फाइन लेग की दिशा में। देखना होगा कि पैरों से, जी लेग बाई का इशारा, पैरों से गेंद टकराई थी और इस सिंगल की मदद से स्कोर बढ़ता हुआ चौदह रन। गुलाब भाई सोनकर की द्वारा इनाम है। दो गेंदे बाकी है, दो छक्के जड़ चुके हैं इस ओवर में।
एक ओवर मारना।
फुल टॉस गेंद और आड़े बल्ले से फील्डर मौजूद था, गलती कर दी, ये कैच आप नहीं छोड़ सकते क्योंकि ये कैच केयूर वेजपरा का था। वो काफी अच्छे फॉर्म में है, बेहतरीन फॉर्म में है, बल्लेबाजी जैसे कर रहे हैं ना, ये अकेले अपने हाथ से मैच को जीताने की क्षमता रखते हैं। गलती कर दी, वहां पे फील्डर मौजूद थे, अच्छी गेंदबाजी, लो फुल टॉस ऑफ स्टंप के बाहर क्रॉस बैटेड शॉट खेलने के प्रयास में फील्डर को ढूंढ निकाला था, लेकिन कैच नहीं ले पाए, जीवन दान मिला केयूर वेजपरा को। कितना नुकसान पहुंचाएगा, ये नॉकआउट मुकाबला है, ये बड़ा मुकाबला है, दूसरा मौका मिलेगा नहीं क्योंकि ये फाइनल का टिकट है। जो टीम जीतेगी फाइनल में पहुंचेगी, चॉकलेट वॉरियर्स के सामने खेलेंगी। ऑफ स्टंप के बाहर वाइड का इशारा, काफी बाहर दूर थी अंपायर, काफी दूर थी बल्लेबाज थे तो अंपायर अनस लहर जिन्होंने वाइड करार दी और इस वाइड की मदद से अतिरिक्त रन जुड़ेगा और स्कोर बढ़ेगा 16 रन बिना किसी विकेट के नुकसान पे। सेवन स्टार कप का ये आखिरी दिन और दिन का तीसरा मुकाबला क्वालिफायर टू सेमीफाइनल चलता हुआ। धीमी गति सी, धीमी गति की फुलटॉस गेंद थी, लो फुलटॉस हवा में लहराया था, थोड़ा फ्लाइट दिया था, डॉट बॉल के साथ ओवर की समाप्ति। पहले ओवर की समाप्ति के बाद नीरव इलेवन 16 रन बिना किसी विकेट के नुकसान पे।
बॉलर કોણ?
शिवचरण गेंदबाजी के ऊपर
अंपायरिंग कर रहा सुनील भाई।
9 विकेट है उनके नाम शिवचरण के। लीडर बोर्ड में टॉप ऑफ द टेबल है वो, हाईएस्ट विकेट टेकर इस टूर्नामेंट के।
तीन बॉल में तीन विकेट लेते तो विलास पाटिल एक हजार एक रुपया इस ओवर में।
16 रन। हाँ, अच्छी गेंदबाजी, अच्छी गेंदबाजी जी। ऑफ स्टंप के बाहर रूम उतना था नहीं, कट करना चाहते थे, नजाकत दिखाना चाहते थे, लेकिन जहां खेलना चाहते थे थर्ड मैन की दिशा में खेल नहीं पाए। 3 विकेट अगर लेते हैं शिवचरण तो विलास पाटिल के द्वारा 1000 रुपए का इनाम शिवचरण के लिए।
આ ઓવરમાં
अच्छी गेंदबाजी ऑफ स्टंप के बाहर, ये सोच अच्छी है, ये अच्छी लाइन और लेंथ मानी जाती है Tennis cricket में।
लगातार दो गेंदों के ऊपर बीट किया है, ऑफ स्टंप के बाहर, वो भी बढ़िया सोच। हवा का रुख काफी तेज गति से अब चलता हुआ, बॉलर की ओर हवा का रुख, उसी दिशा में शॉट जड़ा है, हवा के सामने तो चौका रुकेगा नहीं। जी हाँ, कमेंटेटर की सुनी है बात, क्योंकि जो हवा का रुख चल रहा है ना कमेंट्री बॉक्स की ओर, हाफ वॉली गेंद ऑफ स्टंप के बाहर डाली और लॉन्ग ऑफ की दिशा में चौका जड़ा। वेलकम बाउंड्री, इस ओवर में जरूरत थी चौके की। 20 रन।
ત્રણમાં ત્રણ છગ્ગા.
ये अच्छा शॉट खेला था, मिड ऑफ ऊपर था तो मात्र उसको पार करना था। फिर से इस बार उसी दिशा में, इस बार भी चौका। ये पिछला बेहतर था तो ये बेहतरीन था। Extraordinary shot over mid off area and running away for 4 run. Now the score 24 run, loss of any no wicket. से दूर रखा था तो जो रेंज थी वो कम हो गई। अच्छी बल्लेबाजी, अच्छी गेंदबाजी शिवचरण के द्वारा। 24, 24 रन। ये शॉट अच्छा, ये शॉट कड़क है, ये शॉट लंबा है तो 6 रन मिलेंगे। What a shot, that's a great shot over long on area and the score 30 run. आखिरी गेंद के ऊपर छक्का जड़ा और एनालिसिस बिगाड़ दिया शिवचरण का। 30 रन दो ओवर के बाद।